Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग pharmaceutics में चैप्टर नंबर फाइव जो कि हम पढ़ रहे थे pharmaceutical dosage form, है ना। इसका नेक्स्ट टॉपिक यानी कि नेक्स्ट लेक्चर जहां हम लोग आज पढ़ने वाले हैं स्टेराइल formulations के बारे में, ठीक है। हाँ, थोड़ा सा लंबा हो गया है, <laughs> क्या कहते हैं चैप्टर, चैप्टर एक्चुअली अपने आप में बहुत बड़ा चैप्टर है ये, जो अलग-अलग हेडिंग है स्टेराइल फॉर्मुलेशन, ये सब अलग-अलग चैप्टर हैं बी फार्मा के अंदर, और वो सब एक ही चैप्टर के अंदर इन्होंने इंक्लूड कर दिए हैं। तो उम्मीद है शायद ये है लेक्चर नंबर 21 और इसके बाद शायद दो लेक्चर मेरे ख्याल से बनने चाहिए और, और ये फिनिश हो जाना चाहिए, ठीक है। I know, मुझे पता है काफ़ी लंबा समय हो गया है, काफ़ी लंबे समय से चल रहा है, टॉपिक भी बड़ा है काफ़ी, और टॉपिक के कंटेंट भी थोड़े से अलग हटके हैं, ठीक है। खैर चलो हम वापस आते हैं अपने टॉपिक के ऊपर, जो आज हमारा टॉपिक है pharmaceutical dosage form में स्टेराइल formulation. स्टेराइल का मतलब होता है, अगर इंग्लिश में आप इसकी हिंदी निकालोगे तो स्टेराइल का मतलब होता है बांझ, जो पैदा ना कर सके। स्टेराइल का मतलब क्या होता है? बांझ, जो पैदा ना कर सके। तो यहां पर स्टेराइल फॉर्मुलेशन, ऐसा फॉर्मुलेशन जो पैदा ना कर सके, तो हाँ ऐसे फॉर्मुलेशन जो अपने अंदर माइक्रो ऑर्गेनिज्म पैदा ना करे, जो खतरनाक वाले बैक्टीरिया वगैरह होते हैं वो उसके अंदर ग्रो ना कर पाए, पैदा ना हो पाए। सिंपल, ठीक है। कहां जरूरत पड़ेगी इसकी? ऑब्वियस ही बात है, इसके अंदर हम लोग दो कैटेगरी पढ़ने वाले हैं। एक है injectable, नाम अपने आप दिखा रहा है, इसको हम पेरेंटेरल भी कहते हैं। injectable मतलब जो इंजेक्शंस वगैरह, यानी कि डायरेक्ट हमारे नस में जो दवाइयां दे दी जाती हैं, ठीक है, उनको हम injectable या parenteral भी कहते हैं, हम मुंह के थ्रू इनको नहीं लेते हैं। और दूसरा होता है ऑप्थेल्मिक, हमारे आई, जो आई ड्रॉप्स वगैरह होते हैं वो डायरेक्ट हमारी आंख की जो कंजक्टाइवा होती है उससे टच में आती है, तो उसको भी स्टेराइल होना पड़ेगा, यानी कि उस फॉर्मुलेशन के अंदर किसी भी प्रकार का बैक्टीरिया टॉलरेट नहीं किया जाएगा, अदरवाइज इंफेक्शन हो जाएगा बॉडी के अंदर। क्लियर होगी बातें? अब बेटा ये टॉपिक सुनने में जितना अरे इंजेक्शन के बारे में पढ़ना कितना आसान है, <laughs> इसके अंदर बहुत सारी चीजें हैं, ठीक है, जो हमें पढ़नी है, समझनी है, क्योंकि इन लोगों ने तो लिख के छोड़ दिया स्टेराइल फॉर्मुलेशन, अब उसके अंदर क्या क्या चीजें कवर करनी है ऐसा कोई भी चीज मेंशन नहीं है। तो हम लोग हर एक चीज के बारे में थोड़ी थोड़ी चीजें कवर करते हुए, जैसे बाकी टॉपिक में भी करी है, मैन्युफैक्चरिंग है, प्रिपरेशन है, कुछ अगर इंपॉर्टेंट कंट्रोल टेस्ट है तो उनके बारे में पढ़ा है, तो सबके बारे में अगर इंपॉर्टेंट है तो सब पढ़ लेके चलेंगे। और इसके अंदर काफी सारी चीजें इंपॉर्टेंट है, तो हम लोगों को सब कुछ कवर करते हुए चलना है, ठीक है। तो स्टार्ट करने जा रहे हैं, कॉपी पेन ले लो, पानी की बोतल साथ रख लो, ठीक है ना, और पानी पीते रहना, फ्रेश रहो, लंबा लेक्चर होने वाला है, ठीक है। स्टार्ट करें, ओके। तो देखो स्टेराइल फॉर्मुलेशन फटाफट, इसका थीम तो समझ में आई गई, मैंने बताया इंजेक्शंस, और स्टेराइल मतलब बांझ, यानी कि जो पैदा ना कर सके, क्या ना पैदा कर सके, माइक्रो ऑर्गेनिज्म। तो सिंपल से कॉन्सेप्ट के साथ यहाँ पे इसकी डेफिनेशन है। Sterile dosage form, dosage form तो पता ही है क्या होता है, किस रूप में दवा है।
मीन द फार्म, इसका मतलब क्या है? द फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट, ऐसे pharmaceutical product having characteristics of sterility, उसके अंदर जो उसके गुण है वो स्टेरिलिटी का गुण है, बांझपन का गुण है, पैदा ना होने का, यानी कि अपने अंदर किसी भी प्रकार के माइक्रो ऑर्गेनिज्म को वो ग्रो करने नहीं देगा। ठीक है, freedom from living micro organism, तो हम कह सकते हैं कि आजादी है, उसके अंदर किसी भी प्रकार का माइक्रो ऑर्गेनिज्म ग्रो नहीं करेगा। क्लियर है? आगे आते हैं। दूसरा डेफिनेशन क्या है? Sterile dosage form are those which are free from any micro organism. तो free from any micro organism, अगर इतना भी लिख के आते हैं आप कि ऐसा फॉर्मुलेशन जो किसी भी प्रकार के माइक्रो ऑर्गेनिज्म से मुक्त है वो स्टेराइल, स्टेराइल formulation कहलाता है। ठीक है, अच्छा थोड़ा सा और इसको बड़े रूप में ले जाएँ तो उसके अंदर माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी नहीं होना चाहिए, डस्ट भी नहीं होना चाहिए, dust fibre and foreign particle should be and should be isotonic. और उसको क्योंकि हमारी डायरेक्ट हमारी बॉडी में जा रहा है तो जो कंसंट्रेशन हमारी बॉडी का फ्लूइड का है, हमारी बॉडी का प्लाज्मा का, ब्लड का है, वही कंसंट्रेशन इसका होना चाहिए, तो इसको हम लोग आइसोटोनिक बोलेंगे। अदरवाइज परिणाम पता है, हम लोग पढ़ चुके हैं पहले, परिणाम क्या होंगे कि सेल वगैरह डिस्ट्रॉय हो सकते हैं अगर ये आइसोटोनिक नहीं होंगे। इसको भी लेंगे थोड़ा सा डिटेल में आगे जाकर के आएगा। क्लियर हो गया। Sterile dosage form include parenteral preparation and ophthalmic preparation. One marks question तुम्हारा, स्टेराइल प्रिपरेशन के अंदर क्या-क्या चीजें आ जाती हैं? parenterals, parenterals मैंने बता दिया, जिनको हम लोग मुँह से ना खा करके डायरेक्ट इंजेक्शन के थ्रू बॉडी में लेते हैं, और ऑप्थेल्मिक प्रिपरेशन जो हमारी आँखों में पड़ेगा। पेरेंटेरल प्रिपरेशन इंक्लूड, पेरेंटेरल के अंदर कौन-कौन आते हैं? इंजेक्शन, ट्रांसफ्यूजन फ्लूइड। देखो इंजेक्शन क्या होता है, पाँच एमएल भरा लगा दिया। ट्रांसफ्यूजन क्या होता है, ड्रिप लगती है जो ग्लूकोज वगैरह की, ठीक है ना, वो ट्रांसफ्यूजन फ्लूइड के अंदर आ गया। स्टेराइल सस्पेंशन, जो इंजेक्शन वाले सस्पेंशन होते हैं। स्टेराइल सॉलिड पाउडर्स होते हैं, इसको घोल करके हम लोग लगाते हैं तो स्टेराइल सॉलिड आ गया। स्टेराइल सोल्यूशन और इमल्शन, इंजेक्शन अलग-अलग प्रकार के बनते हैं। तो मेन हमें समझना था इंजेक्शन, ये इंजेक्शन के ही रूप है, सस्पेंशन, सॉल्यूशन, सॉलिड और इमल्शन। और ट्रांसफ्यूजन फ्लूइड क्या हो गया, जो बड़े लेवल पे ग्लूकोज वगैरह ड्रिप लगती है उसे ट्रांसफ्यूजन फ्लूइड कहा जाता है। Ophthalmic preparation include eye drop, eye lotions, eye ointment, है ना, तो आई ड्रॉप और आई ऑइंटमेंट हमारे सिलेबस में है, इसको हम पढ़ेंगे डिटेल में, इस लेक्चर में नहीं नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। आई जेल्स आ गया, आई के सस्पेंशन आ गए, कॉन्टैक्ट लेंस सॉल्यूशन आ गया, कॉन्टैक्ट लेंस जो लगाए जाते हैं उनके जो सॉल्यूशंस होते हैं तो वो सब इसके अंदर आ जाते हैं। अब sterile dosage form in general use, अगर जनरल यूज की बात करें तो पेरेंटल ऑप्थेल्मिक आ गया, और हम क्या क्या ले सकते हैं, इंजेक्शन फॉर इन्फ्यूजन फ्लूइड इसके अंदर कवर हो गया, radio pharmaceutical sterile solid, solid है ना, रेडियो फार्मास्यूटिकल जो बॉडी के अंदर हम लोग डायग्नोस्टिक पर्पस से लेते हैं, स्टेराइल सस्पेंशन आ गया, ophthalmic solution, suspension and ointment, ऑप्थेल्मिक जो आंखों में डालने वाले सोल्यूशन होते हैं वो इसके अंदर कवर हो गया। सॉल्यूशन फॉर इरिगेशन, इरिगेशन मतलब क्या होता है? ऐसा फ्लूइड जिससे कि हम लोग क्या करते हैं, वेजाइना वगैरह इनको क्या करते हैं, वॉश करते हैं, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सॉल्यूशन फॉर इरिगेशन। और डायग्नोस्टिक एजेंट, अगर कोई फ्लूइड हम लोग डायग्नोज के पर्पज से डाल रहे हैं बॉडी के अंदर, कि जांच पड़ताल करने के लिए कि बॉडी में किस प्रकार की बीमारी है, किस प्रकार की बीमारी नहीं है, वो भी फ्लूइड इसके अंदर काउंट किए जाएंगे। समझ में आ गई बात? अब बार बार स्टेराइल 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 पढ़ रहे हैं तो भैया स्टेरिलाइजेशन भी देख लें क्या है, है ना, क्या है ये स्टेरिलाइजेशन? तो हम सबको पता है ये एक प्रोसेस होगी जिसको करेंगे तो उस लिक्विड के अंदर माइक्रोब्स फिर ग्रो नहीं कर पाएंगे। कैसे करते हैं किसी फ्लूइड को स्टेरिलाइज हम लोग? तो जैसे कि तुम लोगों को पता है घर में भी करते हैं हम लोग स्टेरिलाइजेशन, एक तरह से क्या करते हैं, दूध को खौलाते हैं, उसे हम वैसे पास्चराइजेशन कहते हैं, लेकिन एक वही तरीका है। वो जब हम दूध को उस टेम्परेचर पे खौला देते हैं, इसका मतलब क्या है, उसके अंदर हार्मफुल बैक्टीरिया जो दूध को फाड़ेंगे, है ना, वो ग्रो नहीं कर पाते हैं, है ना। अगर हम दूध को फ्रिज में ना रखें और सात से आठ घंटे में भी उसे बार बार बॉईल करते रहें तो दूध खराब नहीं होता है, तो वही हो गया उसका। तो यहां पर देखो क्या है, इट इज ए प्रोसेस, ये वह प्रोसेस है वेयर बाय जिसके द्वारा all viable life form, viable मतलब जीवित, आर आइदर किल्ड, या तो मर जाती हैं या रिमूव कर दी जाती हैं, है ना। मरा हुआ बैक्टीरिया खा लो तुम्हें बीमारी नहीं होगी, जिंदा नहीं होना चाहिए, जिंदा होगा तो अपना परिवार बढ़ा लेगा वो, ठीक है। The sterilization process is usually the final stage in the preparation of product. Mark करेंगे बेटा, हम लोग जब पूरा प्रोडक्ट बन के तैयार हो जाता है तो आखिरी में जाकर के हम लोग फाइनल स्टेज में उसे स्टेरिलाइज करते हैं, ठीक है, ये याद रखेंगे। The methods of sterilization in regular use include, आमतौर पे जो हम लोग स्टेरिलाइजेशन मेथड इस्तेमाल करते हैं उसमें क्या क्या है, सैचुरेटेड स्टीम अंडर प्रेशर, जो स्टीम होती है, ठीक है, भाप बहुत गर्म होती है अंडर प्रेशर, ठीक है ना, प्रेशर में होती है। ड्राई हीट रेडिएशन वगैरह इस्तेमाल कर लेंगे, या आयनाइजिंग रेडिएशन हो गया, इथाइलिन ऑक्साइड हो गया, और पैसेज थ्रू है बैक्टीरिया रिटेनिंग फिल्टर, या उस सॉल्यूशन को हम लोग ऐसे फिल्टर पेपर से पास कराएंगे जो, जो सारे के सारे बैक्टीरिया को क्रॉस होने नहीं देगा। तो कई सारे तरीके हैं, हम यहां सबको डिटेल में नहीं लेंगे, ठीक है। और फिर क्या कह रहा है, when possible exposure to saturated steam under pressure is the sterilization method of choice. तो सबसे अच्छा क्या है, सैचुरेटेड स्टीम अंडर प्रेशर। इस प्रकार हम लोग क्या करते हैं, इसको स्टरलाइज करते हैं, ये सबसे अच्छा मेथड माना जाता है। अगर संभव है तो हम लोग इसी को फॉलो करेंगे। क्लियर हो गई बात। तो ये प्रोसेस होती है, कई प्रकार की प्रोसेस बता दिया, रेडिएशन से कर सकते हैं, हीट से कर सकते हैं, स्टीम से कर सकते हैं, इथाइलिन ऑक्साइड से कर सकते हैं, ठीक है। अब ये कैसे करते हैं वो प्रोसेस हम यहाँ पे अभी डिस्कस नहीं कर रहे हैं। क्लियर है बातें, आगे आते हैं।
अब क्योंकि हम लोग यहाँ पर डोज फॉर्म की बात करनी है, sterile dosage form, ideal properties of sterile dosage form, sterile dosage form की आइडियल प्रॉपर्टीज क्या होंगी, है ना। तो ऑब्वियस ही बात है, सबसे पहले वो स्टेराइल होना चाहिए, यानी कि स्टेरिलिटी होनी चाहिए। Sterile preparation should be free from all types of micro organism, हर प्रकार के माइक्रो ऑर्गेनिज्म से उसको फ्री होना चाहिए, किसी प्रकार का बैक्टीरिया फंजाई उसके अंदर नहीं होना चाहिए। Ophthalmic formulation must be specially free from Pseudomonas aeruginosa. Mark करेंगे बेटा वन मार्क्स क्वेश्चन कि बताओ ऑप्थेल्मिक प्रिपरेशन में कौन से बैक्टीरिया से मुक्ति पाने के लिए उसको स्टेरिलाइज किया जाता है खासकर, तो बैक्टीरिया कौन सा है, ठीक है, ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया सूडोमोनास ऑरियू एरिजिनोसा, ठीक है ना, which is commonly found in ophthalmic formulation and can cause serious infection to cornea. Clear हो गया बेटा? मार्क करेंगे, जो बोलते जा रहा हूं वन मार्क्स क्वेश्चन, वो वन मार्क्स क्वेश्चन बिल्कुल गिर सकता है, ठीक है, तो मार्क करते चलेंगे। आइसोटोनिसिटी, आइसोटोनिसिटी मैंने क्या बताया कि जैसे मान लो भाई हमारा क्या है, ये हमारा यहां पे लगा दिया इंजेक्शन, ठीक है, इंजेक्शन लग गया यहां पर, इसके अंदर क्या है, आरबीसी है, रेड ब्लड सेल्स हैं, व्हाइट ब्लड सेल्स हैं। जैसे ही ये सॉल्यूशन यहां पर आया, अगर ये आइसोटोनिक नहीं है, मतलब इसका कंसंट्रेशन कम ज्यादा है या इसका कम ज्यादा है, तो ये सेल फट जाएंगे या सिकुड़ जाएंगे। जब दोनों का कंसंट्रेशन सेम है तो नॉर्मल प्रोसेस चलती रहती है, कोई दिक्कत नहीं आती है, ठीक है। तो parenteral preparation should be isotonic, इनका आइसोटोनिक मतलब कंसंट्रेशन सेम होना चाहिए विद ब्लड प्लाज्मा। जो ब्लड का प्लाज्मा है, यानी कि हमारा ब्लड का फ्लूइड का जो कंसंट्रेशन है, सेम वही कंसंट्रेशन का हमारे को क्या बनाना है, ये पेरेंटरल बनाने हैं। And body fluid ophthalmic formulation must be isotonic with lacrimal secretion. Lacrimal मतलब जो हमारा आंसू या जो अंदर म्यूकस या जो फ्लूइड निकलता है हमारी आंखों में, उसके कंसंट्रेशन के बराबर इसका कंसंट्रेशन होना चाहिए, तब उसको हम लोग आंख के केस में आइसोटोनिक कहेंगे। बात समझ में आ रही है? तीसरे नंबर पे आता है फ्री फ्रॉम पायरोजेंस। पायरोजेंस क्या होते हैं? पायरोजेंस एक तरह से हम कह सकते हैं कि बैक्टीरिया की पॉटी होती है, ठीक है, समझने के लिए। तो पॉटी होती है, मैंने ऐसे शब्द क्यों बोल दिया, क्योंकि देखो हम लोग क्या करते हैं, जिस समय हमारी ग्रोथ हो रही है या हम लोग जब जिंदा हैं, ठीक है, तो हमारी बॉडी से गंदगी के रूप में क्या-क्या निकलता है, यूरिन, पॉटी, इससे याद रहेगा, यूरिन, पॉटी, पसीना, ये सब हमारी बॉडी से वेस्ट निकल रहा है। हमारी बॉडी का जो वेस्ट है अगर वो नहीं निकलेगा तो क्या होगा, हम लोगों की डेथ हो जाएगी। तो सेम चीज पायरोजेंस क्या होते हैं, बैक्टीरिया जब ग्रो कर रहा होता है तो उसकी बॉडी का एक तरह का मेटाबॉलिज्म वेस्ट होता है एक तरह का, तो केमिकल्स होते हैं जो अपनी बॉडी से निकालता है एक तरीके से वो, और वो केमिकल हार्मफुल होते हैं हमारी बॉडी के लिए। भाई वो तो निकालता हमारी बॉडी में रहा है ना, तो वो क्या करते हैं जो पायरोजेंस मतलब क्या हो गया, मेटाबॉलिक, देखो लिखा भी होगा यहां पर, हम्म, अच्छा यहां पे नहीं, पायरोजन का एक और आगे मैंने डिटेल में बताया हुआ वहां पे है। एक तरह का क्या होता है ये मेटाबॉलिक प्रोडक्ट्स होते हैं ये, है ना। जैसे कि मैं बताऊं, हम लोगों की बॉडी में हमारा पसीना, एक्सक्रीशन या पॉटी है, ये क्या है, मेटाबॉलिक वेस्ट है या मेटाबॉलिक प्रोडक्ट है, मेटाबॉलिज्म होने की वजह से बना ये। तो ये भी क्या होते हैं, बैक्टीरिया के मेटाबॉलिक प्रोडक्ट होते हैं जो वो अपनी बॉडी से छोड़ देते हैं और हमारी बॉडी में जब वो घूमते हैं तो हमारी बॉडी का टेम्परेचर, फीवर वगैरह आ जाता है, क्योंकि वो हमारी बॉडी के लिए क्या है, फॉरेन पार्टिकल है, बाहरी, बाहरी चीज है और हमारी बॉडी इसके ऊपर अटैक करती है। Okay, sterile formulation must be free from pyrogens and toxins, इसी को हम लोग टॉक्सिन भी बोल देते हैं, ठीक है। This product must pass pyrogen test, इसीलिए हम लोग इन प्रोडक्ट को पायरोजन टेस्ट कराते हैं, पढ़ेंगे आखिरी में, इसी में आखिरी में आएगा। As pyrogens are responsible for rise in body temperature, क्योंकि पायरोजन की वजह से हमारे को बुखार आ जाता है, बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाता है। Free from foreign particle, pyrogen नहीं है तो किसी भी प्रकार का फॉरेन पार्टिकल नहीं होना चाहिए। These product must be free from foreign particles, dust, fibres and must pass clarity test, clear होना चाहिए। क्लैरिटी टेस्ट को भी देखेंगे हम लोग आखिरी में। pH of ophthalmic formulation, pH of tear is about 7.4 pH, ठीक है, 7.4, ठीक है। पीएच प्ले अ क्रूशियल, क्रूशियल का मतलब हो गया निर्णायक, क्रूशियल का मतलब क्या होगा, निर्णायक, एक महत्वपूर्ण रोल प्ले करता है therapeutic activity, solubility, stability and comfort of the patient. Patient के ऊपर वो जो, आ, यहाँ पे ऑप्थेल्मिक की बात हो रही है, वो आंख में जाकर के वो मेडिसिन अपना थेरेपेटिक एक्टिविटी किस प्रकार दिखाएगी, वो हमारे आंख के फ्लूइड के साथ सॉल्युबल होगी नहीं होगी, स्टेबल है, या पेशेंट को तो नहीं इचिंग ज्यादा हो रही है, खुजली ज्यादा हो रही है या जलन पैदा हो गई है, ये सब चीजें किस पे डिपेंड करती हैं, पीएच ऑफ ऑप्थेल्मिक फॉर्मुलेशन पे। अगर सही होगा तो सब कुछ अच्छा होगा, एक्टिविटी, थेरेपेटिक एक्टिविटी बढ़िया रहेगी, सॉल्युबल रहेगा, स्टेबल रहेगा, पेशेंट को दिक्कत नहीं होगी। स्टेबिलिटी की बात करें, physical and chemical stability of sterile formulation should be maintained during storage. Storage के दौरान जिस, जितने भी टाइम के लिए हम उसे स्टोरेज करेंगे उसकी फिजिकल और केमिकल स्टेबिलिटी मेंटेन रहनी चाहिए। अब सॉल्वेंट और vehicle used must, uh, must meet special purity and other standards. जो भी उसके अंदर हम सॉल्वेंट या व्हीकल जिसके अंदर डिसॉल्व करके अपने एपीआई को यानी कि एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट को डिसॉल्व करके जो प्रोडक्ट बना रहे हैं वो प्योर होना चाहिए और दूसरे स्टैंडर्ड्स को फॉलो करता हुआ होना चाहिए। Do not use colouring agent, हमें इसके अंदर कलरिंग एजेंट भाई डायरेक्ट डाल रहे हैं ना, आंख में डालेंगे या ब्लड के अंदर जाएगा, कलरिंग एजेंट का तो कोई काम है नहीं। Okay, must be prepared under aseptic condition. Must बेटा ये वन मार्क्स क्वेश्चन है, बताओ ऐसा कौन सा डोजेस फॉर्म है, कौन सी प्रिपरेशन है, फॉर्मुलेशन है जो एसेप्टिक कंडीशन के अंदर बनवाई जाती है, तो कौन सी होती है, स्टेराइल फॉर्मुलेशन बनाई जाती है। Specific and high quality packing, packing भी हाई क्वालिटी की होती है, ठीक है। तो ये हो गया तुम्हारा, देखो जिसको मार्क कर दे रहा हूं वो वन मार्क्स क्वेश्चन के लिए भी इंपॉर्टेंट है, और उस पूरे पॉइंट जैसे यहाँ 10 पॉइंट है, उन 10 पॉइंट में ये पॉइंट तो लिखने लिखने होते हैं, ठीक है ना। आगे आते हैं, तो हम लोगों ने पढ़ा injectable, ठीक है, उसके लिए कुछ जरूरी बातें, क्या-क्या चीजें उसकी आइडियल प्रॉपर्टी होनी चाहिए वो समझा हम लोगों ने। अब देखते हैं हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना injectable या पेरेंटरल प्रोडक्ट, ठीक है। तो नोट्स के अकॉर्डिंग यहां से अब बात स्टार्ट होती है कि क्या है parenteral product. The term parenteral usually used for drug given by injection और इन्फ्यूजन। तो पेरेंटरल टर्म उन प्रोडक्ट्स के लिए इस्तेमाल कर दिया जाता है जिसको कि हम लोग इंजेक्शन या इन्फ्यूजन के जरिए बॉडी में देते हैं। द एंटीरल, देखो पेरेंटीरल पार हो गया ना, आउटसाइड होता है एक तरह से, और एंटीरल होता है inside. Enteral route usually refer to taking drug by mouth. अगर एंटीरल पढ़ेंगे, ये डिटेल में अभी आएगा तुम लोगों का सेकंड ईयर में जब जाओगे तो रूट्स ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन में पेरेंटेरल एंटीरल वापस से डिटेल में आएगा। फिलहाल इतना समझे, पेरेंटेरल का मतलब हम जो नसों से बाहर से ही दे दे रहे हैं बॉडी के अंदर, और एंटीरल मतलब जो बॉडी के अंदर जाकर के फिर बॉडी में डिजॉल्व होता है। ओके, अब पेरेंटेरल रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन ये भी देख लो। जब जिक्र आता है तो क्या हम लोग पेरेंटेरल यानी कि बाहरी रूप से किस किस प्रकार से दवाइयां बॉडी में डालते हैं। एक होता है सबक्यूटेनियस, खाल उठाई और दे दिया ना, स्किन के अंडर है ना, इसके थोड़ा तिरछा करके इंजेक्शन लगता है। देन इंट्रामस्क्यूलर, जो मांस के अंदर सीधे से लगता है, बाजू में लगता है, बम पे लगता है। आईवी नस में लग जाएगा। इंट्रा आर्ट्रियल सीधा आर्टरी में लगेगा ये। इंट्राथिकल, ये कहां लगता है? थिकल, ये हो गया स्पाइन में, जो हमारे स्पाइनल कॉर्ड होता है, स्पाइनल कॉर्ड में डायरेक्ट दिया जाता है। इंट्रा आर्टिकुलर, ये जॉइंट में मार, जॉइंट में दिया जाएगा ना, जहां जॉइंट्स वगैरह होते हैं वहां पे सीधा इंजेक्शन लगा दिया जाता है। इंट्राल्यूरल, ल्यूरल होता है लंग्स, है ना, लंग्स, ल्यूरल, लंग्स वाला अगर चैप्टर एचएपी में पढ़ लिया होगा तो ल्यूरल वर्ड वहां से क्लियर हो गया होगा, अदरवाइज नहीं पता तो पढ़ोगे जाकर के। ल्यूरल मतलब होता है लंग्स, लंग्स में बीच में जो कैविटी होती है, ठीक है ना, मतलब दो लेयर होती है बाहर लंग्स के ऊपर, उनके दो लेयर के बीच में जो जगह होती है वहां पर। देन इंट्राकार्डियल डायरेक्ट हार्ट में, और इंट्राडर्मल डायग्नोसिस पर्पज से हम लोग क्या करते हैं, इंट्राडर्मल, डर्मल मतलब हो गया जो हमारा स्किन आ गया। क्लियर है, ठीक है। अब रूट समझ लिया हमने कि अच्छा इतने प्रकार से हम लोग बॉडी के बाहर यानी इंजेक्शन के इतने प्रकार हैं, इस प्रकार से हम लोग इंजेक्शन लगाते हैं। आगे आते हैं, नेक्स्ट आता है हमारे पास types of injectable product. Injectable product के टाइप्स की बात करें अगर हम लोग, ठीक है ना, किस किस प्रकार के हैं ये, तो प्रकार की बात करें तो injectable drug product can be develop into several different types depending upon the characteristics of the drug. Drug की कैरेक्टरिस्टिक्स के मुताबिक हम लोग कई प्रकार से इसको डेवलप कर सकते हैं, बना सकते हैं। The desired onset of action, हमें ऑनसेट ऑफ एक्शन कैसा चाहिए, डिजायर्ड मतलब क्या सोचा है हमने, तुरंत चाहिए, आराम आराम से चाहिए, किस प्रकार का होना चाहिए ड्रग का। And the desired route of administration, route of administration क्या होगा, देखो कितने प्रकार से है। The following presentations are typically use, ठीक है, प्रिपरेशन होना चाहिए था, फॉलोइंग प्रिपरेशन सही कर लेंगे इसे।
ठीक है ना। तो किसको देखते हुए? ऑनसेट ऑफ एक्शन, कितना जल्दी दवाई असर करे और उसका रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन क्या रहेगा, उसके मुताबिक हम लोग इसको तीन प्रकार में तोड़ते हैं, injectable सॉल्यूशंस में, injectable सस्पेंशन में और अच्छा दो तीसरा injectable इमल्सन में, ठीक है ना। यानी कि सॉल्यूशन, सस्पेंशन, इमल्सन, तीन प्रकार से हम लोग इसको तोड़ेंगे। तो सिंपल है, सॉल्यूशन पता ही है, सिंपल पानी में लिया, घोल दिया। सस्पेंशन क्या होता है, यहाँ पे ड्रग पूरी तरीके से डिसॉल्व नहीं होता है तो वो पाउडर फॉर्म में तैरता सा रहता है। इमल्सन क्या होता है, जब पढ़ चुके हैं ना इमल्सन, बस वही चीज है, जब हमारी दवा पानी के अंदर नहीं घुलती है तो हम उसे ऑयल के अंदर घोल के फिर इमल्सिफाइंग एजेंट की हेल्प से पानी के अंदर घोल देते हैं। <laughs> याद है इमल्सन की भूल गए? अरे बोलो, सुनाई दे रहा है मेरे को। हाँ भूल गए आधे बच्चे। रिवीजन करो बेटा, बिना रिवीजन के नहीं होगा, ठीक है ना। बात समझ में आ रही है? चलो, तो सोल्यूशन क्या है? ड्रग डिसॉल्व इन वाटर, पानी में सीधा घोल दिया, सोल्यूशन बन गया हमारा। और या किसी और सॉल्वेंट में, that may include additive known as excipient, उसके साथ साथ उसमें कुछ एक्सिपिएंट्स हो सकते हैं, बफरिंग एजेंट हो गया या प्रिजर्वेटिव्स हो गया, ऐसा हो सकता है, ठीक है। Suspension, drug crystals are not soluble in water. ये सस्पेंशन कब होते हैं? जब मेरा जो ड्रग के पार्टिकल्स हैं वो पानी के अंदर नहीं घुलेंगे तभी तो सस्पेंशन बनेगा। अरे याद आ गया, ओके। तो drug crystals are not soluble in water, drug crystals पानी में सॉल्युबल नहीं है। So the surface of the crystals are wetted to prevent them from floating. जो वेटेड ड्रग के जो पार्टिकल्स होते हैं, वेटिंग एजेंट पढ़ा है हम लोगों ने, उसे वेट कर दिया जाता है, इससे क्या रहता है, वो लगातार सोल्यूशन में तैरते रहते हैं, ना तो वो सोल्यूशन के ऊपर आएँगे ना वो सोल्यूशन के नीचे बैठेंगे, वो बीच में ही तैरते रहेंगे लगातार। और अगर नीचे बैठ भी जाएँगे तो हल्का शेक कर देंगे, तुरंत पूरे में डिस्पर्स हो जाएँगे, फैल जाएँगे। क्लियर है? ओके, इनको वेटेड कर देते हैं to prevent them from floating on the solution, कि सोल्यूशन के ऊपर ना आ जाए, वेट हो जाएँगे, गीले हो जाएँगे तो अंदर आ जाएँगे, लेकिन पानी तो गीला करता नहीं है, तो वेटिंग एजेंट का इस्तेमाल किया जाता है। This typically accomplished using the surfactant, जो वेटिंग एजेंट होता है सर्फेक्टेंट, है ना, सस्पेंडिंग एजेंट जो सस्पेंड करता है, सब इमल उसका जिक्र आ रहा है यहाँ पर, किसका, सस्पेंशन वाला जो टॉपिक पढ़ा था उसके अंदर सर्फेक्टेंट, सस्पेंडिंग एजेंट पढ़ा था हमने। Are then added to prevent the crystal from settling down, suspending agent का इस्तेमाल करते हैं ताकि वो क्रिस्टल नीचे ना बैठ जाए, to the bottom and forming a solid which is difficult to resuspend, ठीक है ना। सर्फेक्टेंट का इस्तेमाल किया क्या करने के लिए, फ्लोट करने के लिए, सस्पेंडिंग एजेंट का इस्तेमाल किया कि वो चिपक करके नीचे ना बैठ जाए, तो वही सेम सस्पेंशन वाली कहानी आ गई, यहाँ पर सेम इमल्सन वाली कहानी आ जाएगी। A drug that is not soluble in water so it is dissolved in oil, इसको ऑयल में हम लोग डिसॉल्व करते हैं, which is then added to the water. फिर हम उसको जो ऑयल के अंदर हमारा ड्रग घुल गया है उसको हम पानी में डालेंगे। कैसे डालेंगे? इमल्सिफाइंग एजेंट की हेल्प से। फिर वो महीन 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 ऑयल के जो पूरा पार्टिकल्स हैं पूरे पानी के अंदर डिस्पर्स हो जाते हैं, है ना।
Added to water with an emulsifying agent. This is then mixed with a high shear mixture. बहुत तेज से घुमाते हैं, इमल्सिफाइंग एजेंट होता है तो उस पानी के अंदर पूरा ऑयल एकदम बहुत महीन ड्रॉप्स में टूट जाता है, है ना। To reduce the oil droplet to micron size, oil के जो ड्रॉप्स होते हैं माइक्रो साइज में टूट जाते हैं, पता नहीं चलता है हमको, ठीक है। Which remain in drop due to the emulsifying agent, जिसको हम सर्फेक्टेंट कहते हैं। तो सारी कहानी यहाँ पे तो ये हो गया कि सॉल्यूशन, सस्पेंशन और इमल्शन तीन प्रकार से हम कर सकते हैं। बट अगर हम टाइप्स ऑफ पेरेंटरल की बात करें, ठीक है, देखो यहाँ पर क्या कंफ्यूज नहीं होना, type of injectable drug product, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोगों ने ऑनसेट ऑफ एक्शन और रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन के हिसाब से बात की। अब हम कह रहे हैं टाइप्स ऑफ पेरेंटरल, ठीक है ना। तो types of parenteral product based on volume and state of product, वो किसके ऊपर बेस्ड था तुम्हारा, ऑनसेट ऑफ एक्शन और रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन। यहां पर अगर हम बात करें बेस्ड ऑन वॉल्यूम कितना बड़ा है और state of product according to USP, उसका स्टेट क्या है, ठीक है। तो बेस्ड ऑन वॉल्यूम के हिसाब से हम बात करें तो small volume parenteral, large volume parenteral. Small volume में क्या आ गया, जिनका वॉल्यूम 100 एमएल या उससे कम होता है, छोटे छोटे इंजेक्शन होते हैं, एम्पुल होते हैं, वायल होती है, लगाया लगा दिया, ठीक है। लार्ज वॉल्यूम में क्या होते हैं, वही जो अपना ड्रिप चढ़ रहा है 100 एमएल से ऊपर होंगे, ये मार्क करेंगे बेटा 100 एमएल वाली बात, वन मार्क्स क्वेश्चन, यही आ रहे हैं वन मार्क्स क्वेश्चन अंदर से, थ्योरी कायदे से पढ़ लो, वन मार्क्स कवर है, ठीक है। तो लार्ज वॉल्यूम पेरेंटरल में क्या है, जनरली क्या होता है, हम लोग इलेक्ट्रोलाइट्स वगैरह ड्रिप चढ़ रही है, है ना, किसी को डायरिया वगैरह हो जाता है तो ड्रिप चढ़ती है, वो लार्ज वॉल्यूम पेरेंटरल में आ गया। देन ये तो वॉल्यूम के आधार पे हो गया। Based on states of product, product का स्टेट क्या है, पहला क्या है, इंजेक्शन, ठीक है। तो injections contain sterile solution and are prepared by dissolving the active ingredient and other substance in water for injection. तो सिंपल सी बात कह रहा है, अगर स्टेट की बात करें इसको थोड़ा समझ लें पहले। इंजेक्शन छोटे छोटे हो गए, इन्फ्यूजन, ठीक है, पाउडर फॉर इंजेक्शन, बात समझ में आ रही है ना। तो स्टेट किस रूप में है वो, उसका रूप देखा जा रहा है, ठीक है ना। तो यहां पहला क्या आ गया, इंजेक्शन, इंजेक्शन सिंपल हो गया, भरा लगा दिया। तो उसके बारे में बताया जा रहा है इंजेक्शन कंटेन स्टेराइल सॉल्यूशन, उसके अंदर क्या होता है, स्टेराइल सॉल्यूशन होता है जो प्रिपेयर किया जाता है डिसॉल्विंग द एक्टिव इंग्रेडिएंट। जो दवाई है हमारी एक्टिव इंग्रेडिएंट है उसको हम लोग वाटर फॉर इंजेक्शन जो होता है उसको डिसॉल्व करके उसे प्रिपेयर कर लेते हैं और भर के पैक कर देते हैं, ठीक है। और other suitable non aqueous base and mixture of both, तो यहाँ पे या तो वाटर फॉर इंजेक्शन में डिसॉल्व करके बना लेंगे या किसी और सुटेबल नॉन एक्वस व्हीकल या मिक्सचर में तैयार करके बना लेंगे, डिपेंड करेगा क्या सिचुएशन है। The solution to be injected may show sediment which can be disperse. जो सोल्यूशन तैयार हुआ है उसमें नीचे हमें सेडिमेंट देख सकते हैं, हो सकता है कि सस्पेंशन हो, तो हो सकता है नीचे दवाई बैठ गई हो, तो उसको हम लोग क्या करेंगे, can be disperse by easily shaking, हिला देंगे कंटेनर को, वो पूरा क्या हो जाता है, डिस्पर्स हो जाता है। The suspension should remain stable in order to deliver the homogeneous dose. Suspension अगर है तो उसको क्या होना चाहिए, रिमेन स्टेबल, क्योंकि अगर मान लो मल्टी डोज कंटेनर है, सस्पेंशन भर रहे हैं उसमें से बार बार, तो क्या होगा, तो, तो फिर सस्पेंशन जब भरेंगे इंजेक्शन में तो लगा लगभग जितनी बार पाँच पाँच एम एल निकालेंगे या दो दो एम एल निकाल रहे हैं वो सेम अमाउंट होना चाहिए उसके अंदर दवाई का, ठीक है ना, जिससे कि डोज जो है डिलीवर हो एक तार, जितनी बार इंजेक्शन लगाए वो हर बार सेम अमाउंट चला जाए। Whenever withdrawal is made from the container, जब भी कंटेनर से उसका विड्रॉल हो, दवाई निकाली जाए, सस्पेंशन स्टेबल होना चाहिए जिससे कि होमोजीनियस डोज, हर प्रकार एक समान डोज पेशेंट को लग सके, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपल है, तुम इसको चाहो तो यहाँ तक ला करके यहाँ तक ये पॉइंट यहाँ तक छोड़ सकते हो, ठीक है ना, मतलब कि नहीं है, सीधा हमने इंजेक्शन के लिए बता दिया क्या है। फिर infusion, this parenteral preparation are composed of sterile aqueous solution, obviously बात है इसके अंदर भी सॉल्यूशन कैसा होगा, स्टेराइल। स्टेराइल डोजेस फॉर्म है तो इसके अंदर सॉल्यूशन तो कौन सा भरा होगा, यानी कि मेन दवाई जो होती है वो स्टेराइल होगी। With water as its continuous phase, पानी जो होता है इसका कंटिन्यूअस फेज। अब ये मत कहना कंटिन्यूअस फेज का मतलब नहीं पता, मैं बता चुका हूं ना, पढ़ा है कंटिन्यूअस फेज, याद करो क्या होता है कंटिन्यूअस फेज, याद आया? <laughs> इमल्सन वगैरह चेक करो वहां पे जो, जो है ना oil in water, water in oil type पढ़ा था, तो जिसके अंदर हम डिसॉल्व करते हैं उसको कंटिन्यूअस फेज कहते हैं। चलो, the preparation are free from bacterial endotoxin, endotoxin यानी कि पायरोजन, ध्यान रखेंगे एंडोटॉक्सिन को ही पायरोजेंस कहते हैं, एंडोटॉक्सिन को ही पायरोजन कहते हैं। तो जो प्रिपरेशन है उसमें बैक्टीरियल की, अ, मतलब बैक्टीरिया के पायरोजेंस नहीं होने चाहिए, एंड आर मेड आइसोटोनिक, और ये आइसोटोनिक होना चाहिए। ये तो हर किसी का कैरेक्टर है कि पायरोजन फ्री होना चाहिए, आइसोटोनिक होना चाहिए। They do not contain any anti microbial preservative. अच्छा, इसकी एक और खासियत है, इसके अंदर प्रिजर्वेटिव भी नहीं होना चाहिए। अभी हम देखेंगे इसमें आगे एक पॉइंट आएगा। प्रिजर्वेटिव्स क्या होते हैं, जब कोई लार्ज वॉल्यूम पेरेंटल होते हैं तो बड़ी मात्रा में दवाई बॉडी के अंदर जा रही है, तो प्रिजर्वेटिव भी ज्यादा अमाउंट में हमारी बॉडी में पहुंच जाते हैं, नुकसान पहुंचाते हैं। इसमें इंजेक्शन में क्या होता है, दो एम एल का इंजेक्शन था, पांच एम एल का इंजेक्शन था, प्रिजर्वेटिव बॉडी में जाता है तो अपना उत-, असर नहीं दिखा पाता है। लेकिन ये क्या है, पांच सौ एम एल का है, है ना, इन्फ्यूजन ड्रिप लड़ रही है पांच सौ एम एल, पांच सौ एम एल के अंदर प्रिजर्वेटिव भी तो ज्यादा पड़ा होगा अगर डालेंगे तो, तो वो बॉडी को अंदर जाकर के नुकसान करता है। आएगा पॉइंट आएगा अभी इसके अंदर ही, तो याद रखेंगे ये पॉइंट को मार्क करेंगे, इसके अंदर प्रिजर्वेटिव नहीं होते हैं। पाउडर होते हैं, दीज आर स्टेराइल सॉलिड, ये स्टेराइल सॉलिड ध्यान रखेंगे, इसमें हर किसी के आगे स्टेराइल लगा देंगे। Compound that are distributed in their final volume when the vial और container is shaken to form a clear particle free solution. तो वही पाउडर फॉर इंजेक्शन यहाँ पर क्या कह रहा है, पाउडर फॉर इंजेक्शन है जो फाइनली क्या होता है, shaken, container is shaken to form a clear particle. उसके अंदर हम लोग क्या भरते हैं, पानी भरते हैं, हिलाते हैं, एक क्लियर सॉल्यूशन बन जाता है, भरते हैं, वापस इंजेक्शन लगा देते हैं, ठीक है। तो अपनी भाषा में इसको लिख सकते हैं कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन फॉर इंजेक्शन। ये जो कंसंट्रेटेड वर्ड आ गया, ये शायद देखो ऊपर तो सब लोगों को समझ में आ रहा है, इंजेक्शन सबने देखे हैं, ड्रिप सबने देखी है, पाउडर सबने देखा, कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन यहां पर क्या है, सॉल्यूशन ना कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म में है, तो हम लोग क्या करते हैं, मान लो एक एम एल निकाला, उसको दो एम एल या पांच एम एल पानी में मिला करके, वाटर फॉर इंजेक्शन में मिला करके फिर पेशेंट को देते हैं। तो उसे पहले डाइल्यूट किया जाता है। तो देखो ये क्योंकि थोड़ा सा अलग है, तो देखो क्या लिखा हुआ है, rituximab concentrate for solution for infusion, ठीक है ना। तो ये कंसंट्रेट सॉल्यूशन है, बात समझ में आ रही है। तो कह रहा है for intravenous IV infusion after dilution, infuse करना है आफ्टर डाइल्यूशन। तो कंसंट्रेट का मतलब क्लियर हो गया, ठीक है, इनकी सांद्रता ज्यादा है तो इसको डाइल्यूट करके फिर हम पेशेंट को लगाते हैं। Clear? The concentrated solution are diluted, पहले उसको हम लोग डाइल्यूट करेंगे, है ना, उसके अंदर थोड़ा सा पानी वानी मिला देंगे। पानी ये नहीं पीने वाला, पानी जब भी बोलूंगा कि पानी मिला रहे हैं इसका मतलब वाटर फॉर इंजेक्शन मिला रहे हैं, ठीक है, बात समझ में आ गई। फिर तुम कहोगे हाँ सर हम पानी पीने वाला मिला देंगे ना, ठीक है। The concentrated solutions are diluted with water for injection, कहां जा रहे हो, ठीक है, water for injection before they are administered through injection, ठीक है ना, इससे पहले कि उसे इंजेक्शन थ्रू दिया जाए उसे हम डाइल्यूट करते हैं वाटर फॉर इंजेक्शन से और थ्रू इंट्रावेनस इन्फ्यूजन, ठीक है ना। तो वो कह रहा है हम डाइल्यूट करेंगे उसे वाटर फॉर इंजेक्शन से, इससे पहले कि हम उसे इंजेक्शन के रूप में दें, अरे कहां जा रहे हो, इंजेक्शन के रूप में दे या इन्फ्यूजन के रूप में दे, जिस मर्जी रूप में दें, हम पहले उसे डाइल्यूट करेंगे। तो ये बात यहां इंपॉर्टेंट याद रखनी है। फिफ्थ, इम्प्लांट। अब इम्प्लांट की बात कुछ लोग बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, इसको समझते हैं अच्छे से। इम्प्लांट्स क्या होते हैं? इम्प्लांट दो तरीके के हैं हमारे पास, समझना है थोड़ा सा। दीज सॉलिड स्टेराइल प्रिपरेशन, एक तो मैंने यहां सॉलिड लिख दिया है, ठीक है, एक तो ये होता है आर इम्प्लांटेड इन टिश्यू, ये सॉलिड होते हैं, टिश्यू के अंदर इम्प्लांट कर दिए जाते हैं, डाल दिए। इम्प्लांट का मतलब होता है किसी चीज को किसी के अंदर घुसा देना, यानी कि मैं अभी छोटी सी एक सुई लूं और तुम्हारे मसल्स में ऐसे डाल के छोड़ दूं तो वो सुई तुम्हारे मांस के अंदर घुस जाएगी, तो मैं कहूंगा कि सुई इम्प्लांट हो गई है, ठीक है। तो implanted, implanted in the tissue in order to release the active ingredient, वो जो हम छोटा सा सॉलिड पार्ट होता है मेडिसिन वाला, वो इंजेक्शन की हेल्प से बॉडी के अंदर डाल देते हैं, फिर वो थोड़ा थोड़ी मात्रा में पर डे एक फिक्स अमाउंट में क्या होता है, रिलीज होता है। They are stored in sterile container individually. अब समझते हैं, देखो इसको बाद में समझेंगे। बर्थ कंट्रोल इंप्लांट जो सबने देखा होगा, सबने सुना होगा, इस टाइप से होता है ये, ठीक है। ये देखो इस तरह से ये स्किन के अंदर थोड़ा सा मांस के अंदर ये लगा दिया गया। कैसे लगाया जाता है ये भी देखो, ठीक है। ये देखो इसकी, इसकी निडल देखो कितनी मोटी है, देख रहे हो। इसी निडल के अंदर इसको अंदर फंसा दिया जाता है और इसी निडल की हेल्प से ये यहां पर सेट कर दिया जा रहा है। एक तो इंप्लांट ये हो गया। दूसरा एक इंप्लांट क्या होता है जिसे हम डिपोट कहते हैं। क्या कहते हैं? डिपोट के नाम से जाना जाता है। थोड़ा सा एक तरह का इंप्लांट ही होता है, लिक्विड फॉर्म होता है। लिक्विड फॉर्म हम लोग क्या करते हैं, ये लिक्विड यहां पर आ गया, ये लिक्विड थोड़ी देर में क्या करेगा, आ, अंदर बॉडी के अंदर जाकर के ना लिंकिंग, क्रॉस लिंकिंग स्ट्रक्चर बनाता है और अपने आप को सारे जो पार्टिकल्स हैं जोड़ेंगे और अल्टीमेटली क्या कर लेते हैं, एक सॉलिड रूप ले लेते हैं आपस में जुड़ के ना, जैसे कि अंडा लिक्विड होता है, बॉयल होने के बाद कैसा होता है, सॉलिड हो जाता है। उसी तरह ये बॉडी में जाकर के आप इसके जो अंदर पार्टिकल्स होते हैं वो आपस में रिएक्ट करते हैं और सॉलिड रूप ले लेता है और फिर बाद में ये छोटे-छोटे पार्ट्स में टूटता है या जैसा भी है, तो वो सॉलिड फिर धीरे-धीरे अंदर से क्या होता है, रिलीज होता रहता है। तो इस तरीके से ये क्या है, इम्प्लांट्स हैं ये, ठीक है। तो बच्चों को थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है, तो यहाँ थोड़ा डायग्राम वगैरह डाला मैंने। Injectable इमल्सन, इमल्सन हम पीछे पढ़ ही चुके हैं। These are liquid preparation in which drug substances are dissolved. Simple सी बात है, ये लिक्विड प्रिपरेशन होते हैं जिसमें ड्रग सब्सटेंस डिसॉल्व होते हैं in a suitable emulsion medium, एक खास इमल्सन मीडियम के अंदर ये डिसॉल्व हो रखे होते हैं। These product provide essential fatty acid and vitamin. Emulsion वाली जो चीजें होती है, क्योंकि इसमें फैटी एसिड्स, फैट होता है और विटामिन होते हैं, पानी के अंदर जो, अ, फैट सॉल्युबल विटामिन है वो पानी के अंदर तो डिसॉल्व होंगे नहीं, तब हमें इमल्सन की जरूरत पड़ जाती है कि हम उसे ऑयल में डिसॉल्व करके फिर पानी में इमल्सिफाई करके बॉडी में डाल दें। Oily injection, these are used to prepare parenteral control release dosage form. कुछ ऑयली इंजेक्शन होते हैं जब हमको कंट्रोल रिलीज करवाना होता है तब हम इसका इस्तेमाल करते हैं। क्लियर है बातें? अब तीसरा पॉइंट आ गया यहां पर। पहला क्या हो गया, हम लोगों ने भूल गए हो कुछ लोग, तो क्या पढ़ रहे हैं हम लोग। <laughs> देखो पहला क्या था, हम लोग types of parenteral product based on volume, based on state of product, ठीक है ना। और तीसरा क्या आ गया, स्टेट के बाद बेस्ड ऑन क्लिनिकल यूज, कि अगर क्लिनिकल यूज के आधार पर हम लोग पैरेंटरल को क्लासिफाई करते हैं तो देखो बड़ा सिंपल है। सॉल्यूशन फॉर इरिगेशन, इरिगेशन मैंने बताया था, खासकर इरिगेशन, इरिगेट क्या किया जाता है, वेजाइनल पार्ट को इरिगेट किया जाता है अंदर, मतलब, अ, अ, एक सॉल्यूशन होता है उसको वेजाइना में डाल करके पूरे वेजाइना को वॉश किया जाता है जब इन्फेक्शन होता है तो। ऑप्थेल्मिक सॉल्यूशन आते हैं इसके अंदर, डायलिसिस सॉल्यूशन, डायलिसिस होते हैं ना किडनी वगैरह के लिए, डायग्नोस्टिक एजेंट है, बॉडी के अंदर डाल के कोई डायग्नोस किया जा रहा है, और एलर्जेनिक एक्सट्रैक्ट्स है। तो ये बेस्ड ऑन क्लिनिकल यूज, क्या हम उसका यूज कर रहे हैं उसके आधार पर हम इसको क्या करते हैं, क्लासिफाई कर लेते हैं। क्लियर है? अरे हाँ बोलो। ओके, नाउ एडवांटेज और डिसएडवांटेज फटाफट देखते हैं इसको, इजी है काफी, एडवांटेज और डिसएडवांटेज। तो एडवांटेज क्या है इसका, parenteral products can bypass first pass metabolism. First pass metabolism का शायद जिक्र मैं पहले भी किया हूं, फिर बता देता हूं। जब भी हम कोई दवा मुंह से खाते हैं, पेट में जाती है, तो वो दवा पहले लीवर के पास जाती है डिसॉल्व होकर के, और लीवर कुछ परसेंट दवाई को तोड़ देता है, वहां पे मेटाबॉलिज्म हो जाता है, जिससे कि वो बेकार हो जाती है, तो दवाई का इफेक्ट कम हो जाता है एक तरह से, सीधी सी बात ये है। जब हमने डायरेक्ट खून में डाल दिया है तो लीवर के पास जाने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि पेट में जो भी चीज जाती है वो डिसॉल्व होने के बाद पहले लीवर से होती हुई फिर ब्लड में जा रही है।
ठीक है, तो इसीलिए फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म का सिंपल मीनिंग है कि अब ये लिवर के पास जाके, अ, डिग्रेड नहीं होगी। The, uh, the drug which can not be administered orally can be administered by this route. ऐसी वो सारी दवाइयाँ जिनको हम मुँह से नहीं ले सकते हैं उसको हम इस रूट के द्वारा दे सकते हैं। तब पेशेंट हुआ वॉमिटिंग, कोई वॉमिट कर रहा है तो दवाई खाएगा तो फिर वॉमिटिंग कर देगा। अनकॉन्शियस है, बेहोश पड़ा है, वो ओरल रूट, मुँह से दवाई नहीं खा सकता है, तब है ना इंजेक्टेबल्स या पेरेंटल रूट फायदेमंद होता है। Okay, the drug action can be prolong by modifying the formulation. हम लोग ड्रग के अंदर कुछ मॉडिफिकेशन कर देते हैं जिससे कि उसके एक्शंस को हम लोग लंबा कर सकते हैं, ऐसा भी इसके अंदर होता है। This route can deliver transfusion fluid containing nutritive like glucose. इस रूट से हम लोग बड़ी मात्रा में न्यूट्रिशन है ना लगा दिया है, बड़ी मात्रा में न्यूट्रिशन बॉडी में जा रहा है। क्या खा सकते हैं दवाइयां इतनी सारी? हम लोग नहीं खा सकते। तो ये फायदा है इसका कि ट्रांसफ्यूजन फ्लूइड की हेल्प से nutritive like glucose and electrolyte such as sodium chloride, है ना, डायरिया वगैरह हो जाता है, बॉडी के अंदर सोडियम क्लोराइड की कमी हो गई है एनएसीएल की, तो हम कितनी टैबलेट खा के कवर करेंगे, और तुरंत चाहिए हमें, तो सीधा ब्लड में लगाया एनएसीएल का इन्फ्यूजन और चल रहा है बॉडी के अंदर। डिसएडवांटेज क्या है भाई? दर्द तो होगा, दर्द होता है जहां इंजेक्शन लगता है, तो डिसएडवांटेज है। ट्रेंड पर्सन चाहिए, गोली तो कोई खा लेगा, खुद खा लो, लेकिन इंजेक्शन के लिए एक ट्रेंड पर्सन चाहिए, अदरवाइज नहीं लग पाएगा। ठीक है, trained are required to administer, administer the drug. The administration of drug through the wrong route of injection may prove to be fatal. अगर आईएम है हम उसे आईवी दे रहे हैं, आईवी है हम उसे आईएम दे रहे हैं, तो कई बार रूट बदल जाने से घातक हो सकता है वो। It is difficult to save a patient when overdose is given. भाई उसमें क्या होता है, टैबलेट तो खाई हमने, ओवरडोज हो गई, वो धीरे धीरे बॉडी में डिसॉल्व होती है। हमारे पास एक मौका होता है कि ओवरडोज को हम लोग, अ, काउंटर कर सकें, उसकी काट दे सकें। लेकिन अगर आईवी ही दे दिया, सीधा ब्लड में ही दे दिया ओवरडोज, तो बचना मुश्किल है फिर पेशेंट का। There are chances of sensitivity reaction और एलर्जिक रिएक्शन, चांस होता है रिएक्शन होने का, ठीक है ना, of the drug by an individual. These reactions are sometime fatal and lead to death. Again क्योंकि एलर्जी को रोकने का हमारे पास टाइम नहीं होता है, आईवी दे दिया, सीधा कहां जा गया, बॉडी में गया, पूरी बॉडी में फैल गया वो मेडिसिन, तो हमारे पास चांस बहुत कम होता है, टाइम बहुत कम होता है कि हम उसका काउंटर, है ना, उसकी काट वाला इंजेक्शन दे पाए। तो यहाँ पे भी ये घातक हो सकता है, फैटल मतलब घातक, और इसकी वजह से डेथ हो सकती है। क्लियर है? अब आए, ठीक है, एडवांटेज और डिसएडवांटेज क्लियर हो गया, यहां तक बातें क्लियर हैं, चलें आगे। अब इसेंशियल रिक्वायरमेंट फॉर फॉर्मुलेशन, क्या क्या रिक्वायरमेंट है सबको पता है। एक मेन एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट तो होगा ही होगा, उसके अलावा व्हीकल जिसके अंदर हम उसको डिसॉल्व करेंगे, यहाँ पे हम लिख सकते हैं, पहला नंबर दे सकते हैं एपीआई, उसकी जरूरत नहीं है वैसे, है ना, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट जो मेन इंग्रेडिएंट होता है। और फिर एडिटिव, एडिटिव में कौन है, सॉल्युबलाइजिंग एजेंट जो सॉल्युबल करेगा, stabiliser, buffering agent, antibacterial agent, chelating agent, suspending agent, emulsifying and wetting agent, tonicity factor. Tonicity factor में देखेंगे हम लोग, आइसोटोनिक होना चाहिए।
ठीक है, अब देखते हैं फटाफट इनको बारी बारी से। व्हीकल्स, बेटा व्हीकल्स यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, व्हीकल्स के ऊपर अलग से क्वेश्चन आ सकता है। Write a short note on the vehicles of the injectable या vehicles of the, uh, injectable formulation या vehicles of the sterile formulation. ठीक है, तो व्हीकल की बात करें तो व्हीकल हमारे पास यहाँ दो प्रकार से हैं, एक एक्वस, एक्वस मतलब कि जहां पे हम लोग पानी का यूज कर रहे हैं, और नॉन एक्वस जहां पे हम लोग पानी का यूज नहीं करते हैं डिसॉल्व करने के लिए। There are two types of vehicle which are commonly used for preparation of injections. First है एक्वस। एक्वस में कौन इस्तेमाल कर रहे हैं हम लोग? वाटर, मार्क कर लेंगे। Water is used as vehicle for majority of injection because water is tolerated well by the body. क्यों ये सबसे ज्यादा, आ, इस्तेमाल किया जाता है? क्योंकि water vehicle is for majority of injection. ज्यादातर इंजेक्शंस के लिए हम लोग वाटर को इस्तेमाल करते हैं क्योंकि टॉलरेटेड वेल, हमारी बॉडी पानी को इजीली टॉलरेट कर लेती है, पानी की तो बनी हुई पूरी बॉडी हमारा, तो कोई नुकसान नहीं है। ठीक है, by the body and safest, सबसे ज्यादा सेफ है इसको देना। The aqueous vehicle used are, कौन कौन से एक्वस व्हीकल यूज किए जाते हैं? पहला एक्वस व्हीकल है वाटर फॉर इंजेक्शन, सुना होगा बहुत ज्यादा। ठीक है, तो क्या खासियत है इसकी? तो वाटर फॉर इंजेक्शन जो होता है it is most frequently use, सबसे ज्यादा इस्तेमाल में लिया जाने वाला व्हीकल है। ठीक है, व्हीकल समझते हो ना, सॉल्वेंट है जिसके अंदर हम अपना injectable को घोलेंगे और सॉल्यूशन बना के तैयार कर देंगे। In the large scale manufacture of injection, water for injection. ठीक है, it is prepared either by distillation method और रिवर्स ऑस्मोसिस। डिस्टिलेशन में पानी पानी निकल के आता है और तो कुछ निकल के आता नहीं है, ठीक है ना, एच टू ओ के मॉलिक्यूल। तो हम लोग इसको प्रिपेयर कैसे करते हैं? डिस्टिलेशन या रिवर्स ऑस्मोसिस। रिवर्स ऑस्मोसिस मतलब आरओ, रिवर्स ऑस्मोसिस मतलब RO. It is not required to be sterilise but free from pyrogen. इसको स्टेरिलाइज करने की जरूरत तो नहीं है बट पायरोजन फ्री होना चाहिए, मार्क कर लेंगे इसको। क्या क्वालिटी है? स्टेरिलाइज नहीं होता है ये बट पायरोजन फ्री होगा। स्टेरिलाइज नहीं होगा बट पायरोजन फ्री होगा। It is intended to be used within 24 hour after collection. इसका ये बना इसलिए होता है कि यूज हो जाए 24 आवर, बनने के 24 घंटे के अंदर ये यूज हो जाना चाहिए। The water should be collected in sterile and pyrogen free container. जब हम वाटर फॉर इंजेक्शन को प्रिपेयर कर रहे होते हैं तो उसको ऐसे कंटेनर में हम लोग इकट्ठा करेंगे जो स्टेराइल होगा वो कंटेनर और पायरोजन फ्री होगा। ठीक है, total solid content should not more than 1 M G पर 100 एम एल। सॉलिड कंटेंट का मतलब क्या होता है? कई बार कंटेनर से कुछ सॉलिड कांच वांच है, कोई सॉलिड पार्टिकल आ जाते हैं, या सॉलिड पार्टिकल जिसको हम लोग कहते हैं ना टीडीएस, मतलब जो सॉलिड पार्टिकल उसके अंदर हो सकते हैं एक पानी के अंदर, एक तरह का फॉरेन पार्टिकल्स में जो सॉलिड पार्टिकल होते हैं वो 1 एम जी पर 100 एम एल से ज्यादा नहीं होने चाहिए, यानी कि 200 एम एल है तो 2 एम जी, इस प्रकार, इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए।
अब स्टेराइल वाटर फॉर इंजेक्शन, पहला सिंपल सा वाटर फॉर इंजेक्शन, ये sterile water for injection, it must be pyrogen free but allowable endotoxin level that is, अच्छा ठीक है, तो स्टेराइल वाटर फॉर इंजेक्शन ये क्या है, स्टेराइल होगा। दूसरा पायरोजन फ्री होगा। पायरोजेंस की भी ना एक लिमिट होती है, क्योंकि उस लिम-, एक लिमिट के बाद ही हमको क्या आता है, फीवर आ सकता है। एक लिमिट के नीचे अगर पायरोजेंस मौजूद है हमारी बॉडी में तो वो हमारी बॉडी पर असर नहीं डालते हैं। तो वही चीज है, it must be pyrogen free but an allowable endotoxin level. Endotoxin पता है ना, पायरोजेंस, एंडोटॉक्सिन को ही पायरोजन कहते हैं। लेकिन एक लेवल है that is not more than 0.25 USP endotoxin unit per millilitre. एक मिलीलीटर में 0.25 यूएसपी एंडोटॉक्सिन यूनिट, इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए, क्योंकि इसके नीचे रहेगा तो हमको फीवर नहीं आता है। क्लियर है बातें, ये याद कर लेंगे। It should not present with any antimicrobial agent और other added substance. It should not be present या इट शुड नॉट कंटेन। ठीक है, इसके अंदर किसी भी प्रकार का एंटी माइक्रोबियल एजेंट नहीं होना चाहिए। भाई मैंने बताया था ना कि एंटी माइक्रोबियल एजेंट क्या होता है, वो एक तरह का प्रिजर्वेटिव होता है, हमारी बॉडी को नुकसान पहुंचाता है। तो इसके अंदर नहीं होगा, या किसी भी प्रकार का एडेड सब्सटेंस, कलरिंग एजेंट है, इस टाइप का फ्लेवरिंग एजेंट है, फ्लेवर की तो जरूरत ही नहीं है, कोई खा ही नहीं रहे, ठीक है, तो ये सब चीजें नहीं होनी चाहिए। It is packed in single dose container not large than 1 litre. ये एक सिंगल डोज कंटेनर में पैक किए जाते हैं जिसका कि वॉल्यूम 1 लीटर से ज्यादा नहीं होना चाहिए। This water is intended to be, ये वाटर बनाया गया है यूज्ड एज ए सॉल्वेंट, व्हीकल और डाइल्यूएंट। सॉल्वेंट की तरह, व्हीकल की तरह या डाइल्यूएंट की तरह, for already sterilised packaged injectable, यानी कि ज्यादातर हम समझ सकते हैं जो पाउडर फॉर्म में हमारे इंजेक्शन होती है उसको घोलने के लिए, है ना। It is use for reconstitution antibiotic. देखा होगा आजकल एंटीबायोटिक आते हैं पाउडर के फॉर्म में होता है, उसके अंदर हम लोग बगल में एक, उसके साथ ही एक, अ, स्टेराइल वाटर फॉर इंजेक्शन की शीशी भी होती है, खोलते हैं, इंजेक्शन भरते हैं, उसमें पानी डालते हैं, घोलते हैं, फिर लगा देते हैं। Its total solid content may be slightly higher than in water for injection. इसका जो टोटल सॉलिड कंटेंट है, ठीक है, वाटर फॉर इंजेक्शन में क्या था, 1 एम जी पर 100 एम एल था, इसमें इससे थोड़ा सा ज्यादा हो सकता है, संभावना है, because of the leaching of solid from glass lined tank during sterilisation. क्योंकि जब स्टरलाइज करते हैं तो टैंक के अंदर क्या होता है, ग्लास की लाइनिंग होती है, तो वहाँ से कुछ सॉलिड पार्टिकल लीच होकर के इसके अंदर आ सकते हैं, वो हार्मफुल नहीं है, ठीक है, तो इसीलिए इसके अंदर सॉलिड का कंटेंट थोड़ा सा ज्यादा हो जाता है वाटर फॉर इंजेक्शन के कंपैरिजन में, क्योंकि यहाँ पर स्टरलाइजेशन करना पड़ रहा है। क्लियर है? अब आता है, देखो स्टरलाइज हो गया, यानी कि इसके अंदर किसी प्रकार का माइक्रोब्स नहीं होगा। फिर ये bacteriostatic water for injection, bacteriostatic, static मतलब जो बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोक देगा, It is sterile water for injection containing one or more anti microbial agent. Bacterial growth को रोकने के लिए उसके अंदर कुछ ना कुछ एंटी माइक्रोबियल एजेंट होने चाहिए। तो हमने देख लिया है यहां पर एंटी माइक्रोबियल एजेंट की मनाही थी, should not contain any anti microbial agent. तो बेटा ये छोटी छोटी चीजें हैं जहां से वन मार्क्स क्वेश्चन उठते हैं, ठीक है ना। इसके अंदर किसी प्रकार का एंटी माइक्रोबियल एजेंट नहीं होगा। किसके अंदर होगा? बैक्टीरियोस्टेटिक वाटर फॉर इंजेक्शन, ठीक है। ये सब क्या है? एक्वस व्हीकल की बात हो रही है, तो इसके अंदर एंटी माइक्रोबियल एजेंट होते हैं। It is packed in pre filled syringes, ये प्री फिल्ड सिरिंजेस आती हैं, पहले से सिरिंजेस भरी हुई होती हैं, ठीक है। और in vials containing up to thirty M L of water, या वाइल्स के अंदर होता है जिसमें अंदर लगभग तीस एम एल तक पानी होता है। It is used as sterile vehicle in the preparation of small volume. ध्यान रखना बेटा, मैं बताया था छोटे वॉल्यूम, क्योंकि बड़े, अब देखो वही बात आ रही है, it is used as a sterile vehicle in the preparation of small volume of the injectable preparation because in large volume, ठीक है ना। तो एंटी माइक्रोबियल पड़ा हुआ जो पानी है, छोटे वाले जो स्मॉल वॉल्यूम इंजेक्शन है ना, पांच एम एल दो एम एल, उसमें तो चलो चल जाएगा, लेकिन लार्ज वॉल्यूम में excessive and toxic amount of bacteriostatic agent, जो बैक्टीरियोस्टेटिक एजेंट होता है उसका ज्यादा अमाउंट या toxic amount such as benzyl alcohol may cause gasping syndrome, यानी कि मल्टी ऑर्गन फेलियर। अब पता चला किसी पेशेंट को ड्रिप चढ़ रही है, दिन में तीन ड्रिप चढ़ गई है, यानी कि डेढ़ लीटर पानी गया उसकी बॉडी में, और डेढ़ लीटर के साथ साथ सोचो कितना ज्यादा एंटी माइक्रोबियल एजेंट चला गया होगा उसकी बॉडी में, समझ रहे हो। तो वो क्या करेगा, मल्टी ऑर्गन फेलियर कर सकता है, क्योंकि एंटी माइक्रोबियल एजेंट जो होते हैं वो स्मॉल क्वांटिटी में, जैसे मान लो सिरप वगैरह के अंदर होता है तो पांच पांच एम एल लेते हैं हम लोग, हमारी बॉडी डाइजेस्ट कर जाती है, उसे तोड़ के बाहर निकाल देती है। लेकिन जब डायरेक्ट हमारे ब्लड में जा रहा है इतना सारा, तो मतलब डेढ़ लीटर गया तो उसके हिसाब से प्रिजर्वेटिव भी काफी मात्रा में चला जाएगा हमारी बॉडी में, तो वो मल्टी ऑर्गन फेलियर कर सकता है। This water is specially labelled as per USP requirement, as USP के अकॉर्डिंग इसके ऊपर साफ साफ लिखा होना चाहिए, not for use in neonates. One marks question बेटा मार्क करेंगे। नियोनेट मतलब जो बच्चे पैदा हुए बच्चे होते हैं उनके ऊपर ये पानी का इस्तेमाल नहीं करना है उनके इंजेक्शन में। क्लियर है बातें, बात समझ में आ रही है, ठीक है ना। अब सोडियम क्लोराइड इंजेक्शन, तीन तरह के पानी, चार तरह के पानी पढ़ लिया हमने, वाटर फॉर इंजेक्शन तीन तरह के पानी पढ़ लिए, ये चौथा है, ठीक है ना। Water for injection, sterile water for injection, bacteriostatic water for injection. अगर थोड़ा सा भी लगे कि कुछ मिस हो रहा है तो मैंने इसलिए कहा था कॉपी पेन लेके बैठोगे, कम से कम एक एक उस हेडिंग के अंदर मेन मेन हेडिंग लिखते चलोगे तो तुम्हें याद होता चलेगा कि इसके अंदर क्या पढ़ रहे हैं। को प्रॉब्लम लगे तो वीडियो को पॉज करना, पीछे जाना, ये नहीं कि देख के पूरा मानो। <laughs> बात समझ में आ रही है, ठीक है। आगे आते हैं।
It is, uh, sodium chloride injection, ठीक है, ये देखो दिखा दिया मैंने, अच्छा ये उल्टा हो गया, ये सोडियम पिक घूम गई है, ठीक है, सोडियम क्लोराइड है, पिक्चर घूम गई है ये, ओके, तो इसलिए उल्टा दिखाई दे रहा है ये। तो it is sterile isotonic solution, ये भी क्या है, स्टेराइल है, साथ साथ में क्या है, आइसोटोनिक है, of sodium chloride in water for injection, ठीक है, solution of sodium chloride, sodium chloride का स्टेराइल आइसोटोनिक सॉल्यूशन होता है in water for injection, water for injection में NaCl को घोल दिया और बन गया। It has no antimicrobial agent, mark कर लेंगे इस बात को, but contain 154 milli equivalent each of sodium and chloride in ion per litre. पर लीटर लगभग इसका 154 मिली इक्विवेलेंट आयंस जो होते हैं पा-, पाए जाते हैं। It is used as sterile ve-, uh, vehicle in solution और suspension of drug intended for parenteral administration. It is used, इसका यूज होता है व्हीकल के रूप में इन सॉल्यूशन और सस्पेंशन ऑफ ड्रग, जो ड्रग्स होते हैं उनका सॉल्यूशन बनाने के लिए, सस्पेंशन बनाने के लिए, जिनको कि पेरेंटल रूप में दिया जाना है, यानी कि आईवी दिया जाएगा। Sodium chloride 23.4% injection is used to replenish lost water. ये मार्क करेंगे, सोडियम क्लोराइड का 23.4% इंजेक्शन जो होता है, ठीक है, वो यही था एक्चुअली, यही दिखाया था मैंने। ये इसका इस्तेमाल किया जाता है use to replenish lost water and salt in your body due to certain condition. जब पानी के अंदर बहुत ज्यादा जबरदस्त तरीके से पानी की कमी हो जाती है या सॉल्ट की कमी होती है, तो देखो इसका कंसंट्रेशन बहुत ज्यादा बढ़ा दिया गया है कि पानी बहुत ज्यादा कमी हो गई है और सॉल्ट की भी कमी हो गई है, उस कंडीशन को कहते हैं हाइपोनेट्रेमिया। तो ये याद कर लेंगे, या सॉल्ट सिंड्रोम कहा जा सकता है कि किस तरह की बीमारी में, अब ये थोड़ा सा एक्सट्रीम क्वेश्चन है बट हाँ, कि बताओ सोडियम क्लोराइड इंजेक्शन को किस तरह की बीमारी में इस्तेमाल किया जाएगा 23.4%, तो हाइपोनेट्रेमिया में। It is also used as an additive for total parenteral nutrition. Total parenteral nutrition हमने पढ़ा है ना, टोटल पेरेंटल न्यूट्रिशन क्या होता है, जो हम लोग आईवी है ना, ग्लूकोज ड्रिप चढ़ रही है उसको, उसके थ्रू जो बॉडी में जा रहा है न्यूट्रिशन, उसको हम लोग कह रहे हैं टोटल पेरेंटल न्यूट्रिशन। यानी कि हमारे पास जो पूरा न्यूट्रिशन है, हम लोग अनकॉन्शियस पड़े हुए हैं, हमारा पूरा न्यूट्रिशन इस पेरेंटल के थ्रू हमारी बॉडी में डाला जा रहा है। तो कह रहा है it is also used as an additive. Additive मतलब एक एक्स्ट्रा पार्ट के रूप में इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि बॉडी में एनएसीएल की कमी पड़ हो जाती है। For total parenteral nutrition and carbohydrate containing IV fluid, Jin fluids के अंदर कार्बोहाइड्रेट होता है उनमें भी इसका इस्तेमाल होता है। तो ठीक है, हमें समझ में आया एक सोडियम क्लोराइड इंजेक्शन भी एक चीज होती है व्हीकल के रूप में, जिसके अंदर हम लोग अपनी सॉल्यूशन और सस्पेंशन बनाते हैं। उसके अलावा इसका मेन रोल ये रहता है। फिफ्थ है बैक्टीरियोस्टेटिक सोडियम क्लोराइड इंजेक्शन, ये क्यों पीछे रह जाए उस, ठीक है। <laughs> सोडियम क्लोराइड हो गया, सोडियम क्लोराइड हो गया, ये स्टेराइल हो गया। स्टेराइल के बाद उसने कहा हम भी बैक्टीरियोस्टेटिक होंगे, कि पानी था बैक्टीरियोस्टेटिक तो हम भी रहेंगे बैक्टीरियोस्टेटिक। तो it is sterile isotonic solution of sodium chloride in water for injection. Same चीज है, सोडियम क्लोराइड का इंजेक्शन होता है पानी के अंदर और स्टेराइल होता है। It is label with names of anti microbial agent. इसका नाम में जो एंटी माइक्रो के पीछे नाम है, यहाँ छुप गया है, जो एंटीबैक्टीरियल एजेंट्स होते हैं ना, उनका नाम यहाँ मेंशन होता है इसके ऊपर कौन कौन से हैं। Sodium chloride present in 0.9% concentration makes the solution isotonic. Mark करेंगे बेटा, वेरी इंपॉर्टेंट। जो 0.9% कंसंट्रेशन है NaCl का, है ना, 0.9%, ये आइसोटोनिक होता है हमारी बॉडी के साथ, इसीलिए 0.9% ही बनाया जाता है। While using this isotonic solution as a vehicle, it should be made sure, जब भी हम इसको, आ, इस आइसोटोनिक सॉल्यूशन को व्हीकल के रूप में इस्तेमाल करेंगे, ये श्योर करना है हमें the drug is compatible with the preservative and sodium chloride, कि जिस ड्रग में, जो ड्रग हम इसके अंदर घोल रहे हैं वो NaCl और इसके अंदर पड़े हुए प्रिजर्वेटिव के साथ कॉम्पेटिबल है, उसे किसी प्रकार का इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है कि नहीं भैया तुम मत आओ हम तो नहीं रिएक्ट कर जाएँगे, ठीक है, तो दिक्कत हो जाएगी। बात समझ में आ रही है? चलो आगे आते हैं। फिर है हमारे पास अगला एक्वा सॉल्यूशन रिंगर इंजेक्शन। बेटा हाँ बड़ा है, मैं पहले ही बोला था लेक्चर बड़ा है, ठीक है ना, परेशान मत हो। अभी थोड़ी देर में इसको पढ़ा लें, फिर एक पांच मिनट का ब्रेक लेंगे, ठीक है। रिंगर इंजेक्शन, सोडियम क्लोराइड हो गया, तो तीन हमारे दिमाग में सेट हो गए। वाटर था पहले, वाटर के बाद क्या था, सोडियम क्लोराइड, ठीक है, सोडियम क्लोराइड के बाद क्या आ गया, रिंगर आ गया। तो तीन प्रकार के हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, एक्वास व्हीकल पढ़ रहे हैं। तो रिंगर इंजेक्शन क्या है, it is sterile solution of sodium chloride. Sodium chloride का स्टेराइल सॉल्यूशन होता है, sodium chloride, potassium chloride and calcium chloride. तो मार्क करेंगे बेटा रिंगर सॉल्यूशन के अंदर क्या क्या होता है, NaCl, ठीक है, KCl और CaCl2, calcium chloride in water for injection. किसके अंदर मिलाया गया है इसे, वाटर फॉर इंजेक्शन में मिला दिया गया है। और ये खुद क्या होते हैं, स्टेराइल होते हैं, तो स्टेराइल पाउडर होगा ये, इसको पानी के अंदर मिला करके हमने क्या बना लिया, रिंगर इंजेक्शन बना लिया। The concentration of sodium chloride, potassium chloride and calcium chloride is similar to those of physiologic fluid, यानी कि क्या होंगे ये, आइसोटोनिक होना चाहिए। इनका कंसंट्रेशन इस प्रकार रहेगा कि ये आइसोटोनिक होंगे। This injection is either used as vehicle, या तो ये व्हीकल के रूप में इस्तेमाल हो रहा है, यानी कि इसके अंदर हम लोग कोई दवा घोल रहे हैं, फॉर अदर ड्रग और अलोन, और ये अगर खुद इसका इस्तेमाल करें, क्योंकि इसके अंदर काफी सारी चीजें पड़ी हैं, खुद से ही खुद अलोन इसका इस्तेमाल करें एज एन इलेक्ट्रोलाइट रिप्लेनिशर। पानी का डायरिया वगैरह हो गया है, ठीक है, लूज मोशन हो गए, बॉडी में इलेक्ट्रोलाइट की कमी पड़ गई, तो हम इस इस जो हमारे पास सोल्यूशन है इसको बिना किसी एक्टिव ड्रग के डायरेक्ट इस्तेमाल कर लेंगे as a electrolyte replenisher. Mark करेंगे बेटा वन मार्क्स क्वेश्चन कि बताओ इलेक्ट्रोलाइट रिप्लेनिशर के लिए कौन सा एक्वस व्हीकल इस्तेमाल होता है, रिंगर।
And plasma volume expander, है ना, जब, अ, पानी की कमी हो जाती है बॉडी के अंदर तो प्लाज्मा के वॉल्यूम को एक्सपेंड करता है, बढ़ाता है। इसी में एक आता है जो बड़ा कॉमन सुना होगा तुम लोगों ने, lactated Ringer injection. Lactated Ringer injection is used to replace water and electrolyte loss in patient with low blood volume. जिनका ब्लड का वॉल्यूम काफी कम हो गया है और पानी की कमी है उनके अंदर, इलेक्ट्रोलाइट लॉस हो गया है या लो बीपी है, उस केस में हम लैक्टेटेड रिंगर्स, अ, क्या कहते हैं इंजेक्शन का इस्तेमाल करते हैं। यानी कि अगर किसी पेशेंट का बीपी लो है तो वहां इस बार देखना, आपके घर में कभी किसी का बीपी लो होता है और उसको ड्रिप लगती है अगर, तो वहां लिखा होगा लैक्टेटेड रिंगर इंजेक्शन, ठीक है ना। It is also used as an alkalizing agent. Alkalizing यानी कि बॉडी को क्या करता है, अल्कलीन करता है, बेसिक करता है, which increases the pH level of body. Mark कर लेंगे बेटा, बॉडी का पीएच लेवल भी इंक्रीज कर देता है ना, बेसिक कर रहा है, 7 के ऊपर ले जा रहा है। क्लियर है, ठीक है। आ, यहाँ पर एक टॉपिक एक्चुअली पायरोजन यहाँ आ गया, पायरोजन अलग जगह होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर है तो हम इसको यहीं पढ़ ले रहे हैं। पायरोजन ऊपर था और एक नीचे पार्ट आना चाहिए था, लेकिन ये यहाँ पर इसमें यहाँ पर आ गया है, ठीक है, तो यहीं पढ़ लेते हैं इसको। पायरोजन क्या है, हमने पढ़ा था, pyrogens are by product of bacterial metabolism, मैंने बताया था पायरोजन्स क्या होते हैं, वो खत्म हो गया बेटा, 3, वाटर, एनएसीएल और रिंगर, ठीक है। अब पायरोजन एक्चुअली ये टॉपिक यहां नहीं होना चाहिए था, इसको थोड़ा सा अलग जगह होना चाहिए था, लेकिन ये यहां पर, यहां पर है तो इसको यहां पढ़ाना पड़ रहा है, ठीक है। तो pyrogens are by product of bacterial metabolism मैंने बताया था। पायरोजेंस आर लाइपोसैकेराइड, बेटा सब 1 मार्क्स क्वेश्चन है, लिपिड और सैकेराइड, लिपिड और सैकेराइड मतलब, अ, कार्बोहाइड्रेट, थर्मोस्टेबल होते हैं, हीट का फर्क नहीं पड़ता इनके ऊपर, ठीक है। सॉल्युबल होते हैं पानी में, अनअफेक्टेड बाय बैक्टीरियासाइड, यानी कि जो बैक्टीरिया को किल करने वाली हमारी दवाइयां होती हैं वो इनके ऊपर असर नहीं करती हैं। Can pass through bacterial proof filter paper, जब हम दवाइयां बनाते हैं एक फिल्टर पेपर से पास कराते हैं बैक्टीरिया को रोकने के लिए, लेकिन अगर बैक्टीरिया का मेटाबॉलिज्म हो, से बाय प्रोडक्ट निकल चुका है तो फिल्टर पेपर से वो क्रॉस होकर के निकल जाता है और हमारी दवाइयों में पहुंच जाता है, यानी कि हमारे injectable में पहुंच जाएगा। Pyrogens can remove from water by simple distillation process. अगर पानी से निकालना है तो हमें डिस्टिलेशन करना पड़ेगा जिससे कि केवल वाटर वेपर आ जाए, बाद बाकी सारी चीजें नीचे रह जाएं। Using an efficient trap which prevent the pyrogen to enter into the condenser. और वहां पे हमें एक खास तरह का ट्रैप इस्तेमाल करना पड़ेगा कि जो पायरोजेंस हैं वो पानी के मॉलिक्यूल के साथ कंडेंसर में ना आ जाए। डिस्टिलेशन पता है ना, वहां पे कंडेंसर भी होता है एक, अरे पता है ना डिस्टिलेशन में कंडेंसर होता है एक। Okay, immediately after the preparation of water for injection, जैसे ही वाटर फॉर इंजेक्शन हम प्रिपेयर करेंगे, it is filled into the final container, sealed and sterilized by autoclaving. तुरंत उसे सील कर देंगे और स्टरलाइज कर देंगे ऑटोक्लेविंग के, जिससे कि कोई बैक्टीरिया उसके अंदर ना पनप पाए, क्योंकि बैक्टीरिया पनपेगा तो एंडोटॉक्सिन फिर से आ जाएंगे।
Water for injection contaminated with pyrogen may cause rise in body temperature. Water for injection जो पायरोजन से कंटेमिनेटेड है, जिसके अंदर पायरोजन आ चुके हैं, may cause a rise in body temperature. ये बॉडी टेम्परेचर को बढ़ा सकता है, यानी कि फीवर ले आएगा। Hence test for pyrogen is done to ensure that water for injection is free from pyrogen. इसीलिए टेस्ट किया जाता है पायरोजन टेस्ट, जो कि इस लेक्चर के एंड में टेस्ट आएंगे तब हम इसको देखेंगे। क्लियर है बातें? अब नॉन एक्वस व्हीकल, ठीक है, मैंने कहा था थोड़ी देर में ब्रेक लेंगे, लेकिन व्हीकल वाला पार्ट पूरा कर ले, ठीक है। नॉन एक्वस मतलब यहां पानी नहीं है, तो these are mainly used to eliminate water entirely. हम नॉन एक्वस व्हीकल का इस्तेमाल क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हमें पानी को हटाना है। क्यों हटाना है, क्यों पानी का इस्तेमाल नहीं करना? कुछ कारण है। Because of the solubility factor. जो दवाई है हमारी वो पानी के अंदर सॉल्युबल नहीं है, तो पानी लेके हम क्या करेंगे? या हाइड्रोलिटिक रिएक्शन, या पानी उस मेडिसिन को क्या कर रही है, हाइड्रोलिसिस कर दे रही है, तोड़ दे रही है, ठीक है। इन दो वजह से हम लोग पानी जो एक्वस व्हीकल है हमको वो यूज नहीं करना है, करेंगे तो प्रॉब्लम हो जाएगी। अब the commonly used non aqueous vehicles are oils, alcohol, mark कर लेंगे। नॉन एक्वस व्हीकल के रूप में हम लोग तेल का कुछ प्रकार के खास ऑयल्स होते हैं, तेल होते हैं और अल्कोहल होती है हमारा, हम उसका इस्तेमाल करते हैं। तेल की बात करें तो fixed oil such as arachis oil, cotton seed oil, almond oil, sesame oil are used as vehicle. The oily vehicle, ठीक है ना, कौन कौन से ये एग्जांपल मार्क कर लेंगे बेटा, इंपॉर्टेंट है। The oily vehicles are generally used when a depot effect of drug is required. देखो डिपोट मैंने बताया था ऊपर, डिपोट, डिपोट जो इंजेक्शन से हम लोग डिपोट करवाते हैं, डिपोट इफेक्ट है ना, वो अंदर आके सॉलिड बन जाता है। तो कह रहा है oily vehicle are generally used when depot effect of drug is required और the medicament are insoluble और स्लाइटली सॉल्युबल इन वाटर। जब हमें डिपोट इफेक्ट चाहिए या जो दवाई है वो इनसॉल्युबल है या बहुत ही हल्की सॉल्युबल है पानी के अंदर, और the drug is soluble in oil, या फिर जो दवा है वो ऑयल के अंदर बहुत अच्छे से सॉल्युबल हो जाती है, तो ही हम लोग ऑयली व्हीकल का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। Example dimercaprol injection by using arachis oil as vehicle. जैसे कि डाईमरकैप्रोल है, डाईमरकैप्रोल इंजेक्शन को हम लोग अराकिस ऑयल के अंदर डिसॉल्व करके बनाते हैं। अब कह रहा है ethyl alcohol is used in the preparation of hydrocortisone injection. ये थोड़े से बेटा एग्जांपल के साथ बताए हैं मैंने, याद कर लेना क्योंकि वन मार्क्स क्वेश्चन तुमको यहाँ पे भी, अ, हेल्प करेगा। प्लस थोड़ा सा जैसे मैंने बताया था कि exit exam भी आएगा भविष्य में, तो हमें हर चीज की तैयारी के लिए चलना है साथ के साथ। Hydrocortisone is insoluble in water, तो हाइड्रोकोर्टिसोन क्या है, पानी के अंदर इनसॉल्युबल होता है। Hence the solution is made in 50% alcohol, इसीलिए इसको हम लोग 50% अल्कोहल में बनाते हैं क्योंकि उसके अंदर ये अच्छा खासा सॉल्युबल होता है। Alcohol causes pain and tissue damage at the site of injection, इसीलिए कुछ इंजेक्शन ना बड़ा दर्द करते हैं। कुछ इंजेक्शन देखा होगा, अरे बड़ा आराम से लग गया, लेकिन कुछ इंजेक्शन जान निकाल देते हैं, तो अल्कोहल वाले इंजेक्शन दर्द करते हैं, ठीक है। Therefore it is not used commonly.
इसीलिए इसको आमतौर पर इस्तेमाल नहीं किया जाता। क्लियर है? नेक्स्ट कौन कौन हो गया? अराकिस ऑयल का एग्जांपल आ गया। कौन है अराकिस ऑयल में? डाइमरकेप्रोल। अल्कोहल के अंदर hydrocortisone. Propylene glycol is used as vehicle in the preparation of digoxin injection. जो डिजॉक्सिन इंजेक्शन है उनके प्रिपरेशन में इसका इस्तेमाल होता है। It is relatively non toxic but it causes pain on subcutaneous और आईएम इंजेक्शन। नॉन टॉक्सिक होता है बट जब हम सबक्यूटेनियस इंजेक्शन लगाएंगे या इंट्रामस्कुलर लगाएंगे तो ये दर्द करता है। Sometime polyethylene glycol and glycerin usually diluted with sterile water are used. कई बार पॉलीथाइलिन ग्लाइकॉल और ग्लिसरीन को हम लोग डाइल्यूट कर लेते हैं स्टेराइल वाटर से, ठीक है, to prepare solution for injection. They are used as solvent as well as to increase the stability of certain preparation. ठीक है, ये वाला पॉइंट एक बता दिया कि इसको कर लेते हैं, ये वाला पॉइंट देना देना नहीं देना नहीं, ऊपर के तीन पॉइंट लिखने हैं। अब ऊपर जो हमने पढ़ा है, ठीक है, उसके आधार पर अगर हम बात करें तो हम लोग we can divide non aqueous vehicle into two category, water miscible solvent. तो हम देख सकते हैं कि वाटर मिसिबल और वाटर इमिसिबल, यानी ये वाला पॉइंट अगर हम देखें गौर से तो क्या कह रहा है, sometime polyethylene glycol and glycerin usually diluted with sterile water, यानी कि हम इसको डाइल्यूट करते हैं स्टेराइल वाटर के साथ, यानी कि पानी के अंदर ये सॉल्युबल है। तो हम लोग अगर इस प्रकार से डिवाइड करें तो जो नॉन एक्वस सॉल्वेंट है उसको हम लोग दो प्रकार से डिवाइड कर सकते हैं, एक जो पानी में घुल जाते हैं, एक जो पानी में नहीं घुलते हैं। ठीक है, खत्म कहानी। ये एग्जाम्पल याद कर लेंगे आप लोग। ठीक है, अब क्या रहा है, the most commonly used solvent are, सबसे ज्यादा जो इस्तेमाल होता है वो polyethylene glycol, polyethylene glycol and fixed oils. ऊपर वही तीन के एग्जाम्पल भी देखे हमने। इथाइल अल्कोहल, ठीक है, 40% ethanol with water is particularly used in the preparation of solutions of cardiac glycosides. ठीक है, तो 40% जो इथेनॉल है वो कार्डियक ग्लाइकोसाइड्स के प्रिपरेशन में इस्तेमाल होता है। तो समझ में आ गई बात है मेरे ख्याल से। यहाँ पर जो नॉन एक्वस का मेन, आ, यूज क्यों होता है, क्योंकि हमारी ड्रग पानी में सॉल्युबल नहीं है या पानी उस ड्रग को क्या कर देगा, हाइड्रोलाइज कर देगा, ब्रेक कर देगा। उस केस में हम लोग जो नॉन एक्वस सॉल्वेंट, पानी के अलावा जब किसी और को इस्तेमाल करेंगे तो नॉन एक्वस। अब वो सॉल्वेंट दो प्रकार से हो सकते हैं, या तो पानी में डिजोल्व हो सकते हैं या पानी में डिजोल्व नहीं होंगे, यानी घुल जाएंगे और नहीं घुलेंगे। क्लियर है बातें? एग्जाम्पल बेटा याद कर लेना, एग्जाम्पल वन मार्क्स क्वेश्चन में कुछ आ जाएगा तो एग्जाम्पल याद करना जरूरी है। अब कह रहा है नॉन एक्वस सॉल्यूशन की बात चल रही है, glycols are mainly used in the solutions of barbiturate. और आगे आए, ग्लाइकॉल्स किसमें, बार्बिट्यूरेट्स में, सर्टन एल्कोलॉइड्स में या सर्टन एंटीबायोटिक्स में। ग्लाइकॉल्स का इस्तेमाल होता है बार्बिट्यूरेट्स के लिए, जैसे हम लोग पीछे पढ़ा था अभी हाइड्रोकॉर्टिसोन का कॉल के लिए। The fixed oil must be vegetable origin so that they will be, कह रहा है जो फिक्स्ड ऑयल हम लोग इस्तेमाल करते हैं उसको वेजिटेबल ओरिजिन का होना है। क्यों होना है? ताकि वो इजीली मेटाबोलाइज हो जाए, लिक्विड रहे रूम टेम्परेचर पे, है ना। पता चला ऐसा ना हो एनिमल ऑयल का इस्तेमाल कर ले और जम गया, वो दिक्कत कर जाएगा। नॉट बिकम रैंसिड रेडिली, तुरंत वो खराब नहीं हो जाए।
क्लियर रहे when cooled at 10 degree centigrade to ensure the stability and clarity of the injectable produce during refrigeration. जब हम रेफ्रिजरेट करते हैं 10 डिग्री पर तो वो क्लियर क्लियर सॉल्यूशन हमको दिखाई देना चाहिए, इसलिए इसका इस्तेमाल करते हैं। नॉट कंटेन मिनरल ऑयल और पैराफिन, ठीक है, as these are not absorb by the tissue. इसके अंदर मिनरल ऑयल्स और पैराफिन नहीं होने चाहिए क्योंकि ये बॉडी के टिश्यू के द्वारा एब्जॉर्ब नहीं होता है। हैविंग सपोनिफिकेशन वैल्यू 185 से 200 and iodine value, iodine value पता ना क्या होती है, कितना फैट है उसके अंदर, बिटवीन 79 से 141 के बीच में इसकी वैल्यू होनी चाहिए। तो ये कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं कि अगर हम फिक्स्ड ऑयल का इस्तेमाल करते हैं नॉन एक्वस व्हीकल के रूप में, नॉन एक्वस व्हीकल के रूप में, तो ये सारी कैरेक्टरिस्टिक्स उसके अंदर क्यों करते हैं, क्योंकि ये सारे कैरेक्टरिस्टिक्स उसके अंदर होती हैं, इसीलिए हम लोग फिक्स्ड ऑयल का इस्तेमाल करते हैं। बात समझ में आ रही है। अब ideal feature of non aqueous vehicle, non aqueous vehicle का आइडियल फीचर क्या होने चाहिए, तो ये देखो लगभग सेम सेम चीजें आ जाएंगी। Non irritating, non toxic, non sensitising, irritate नहीं करना है, टॉक्सिक नहीं होना चाहिए, सेंसिटाइजिंग झंझनाहट वगैरह पैदा नहीं करना चाहिए, and must not exert an adverse effect on ingredients of the formulation. Obviously बात है, जो उसके अंदर इंग्रेडिएंट डाले जा रहे हैं उनके ऊपर किसी भी प्रकार का कोई और असर ना डालना है, यानी कि उसकी थेरेपेटिक एक्टिविटी में फर्क ना डाले। It must not exert pharmacological activity, जो ऑयल है वो किसी भी प्रकार की फार्माकोलॉजिकल एक्टिविटी यानी हमारी बॉडी के ऊपर कोई असर ना डाले। तो हमें समझ में नहीं आएगा असर दवा का हो रहा है कि इसका सॉल्वेंट का हो रहा है। Of its own and it may not adversely affect the activity of the medicinal agent. तो वही वाली बात आई कि जो दवाई की एक्टिविटी है, काम करने की क्षमता है, उसमें भी कोई विघ्न पैदा ना करे, कोई इंटरफेयर ना करे। It has physical and chemical stability at various pH level, क्योंकि बॉडी में जाती है, अलग-अलग बॉडी के पार्ट्स हैं, कई बार, अ, पीएच जो होता है अलग-अलग होता है, तो पीएच अगर बदलता है तो इसकी फिजिकल और केमिकल स्टेबिलिटी में फर्क नहीं आना चाहिए। They should metabolise easily, body में जाके इजीली मेटाबोलाइज होना चाहिए। It has sufficient viscosity which must be such as to allow ease of injection. इनकी विस्कोसिटी, गाढ़ापन इतना होना चाहिए कि इंजेक्शन लगाएं आराम से लग जाए, ठीक है। इट हैज फ्लूइडिटी, मतलब फ्लो करना चाहिए इनको, which must be maintained over a fairly wide temperature range. जो फ्लूइडिटी होती है इनकी वो टेम्परेचर की रेंज, मतलब मान लो 10 डिग्री से लेके 50 डिग्री में एक नॉर्मल फ्लो रहना चाहिए, ये नहीं कि कम टेम्परेचर पे गाढ़ा हो जा रहा है और ज़्यादा टेम्परेचर पिघल जा रहा है, इस टाइप से नहीं होना चाहिए। उसकी फ्लूइडिटी जो है मेंटेन रहे, अदरवाइज इंजेक्शन देने में दिक्कत आ जाएगी। It has boiling point which should be sufficiently high to permit heat sterilization. इसका बॉइलिंग पॉइंट काफी हाई होना चाहिए, तो हाई होगा तभी क्या होगा, हम लोग हीट से उसे स्टरलाइज कर पाएंगे, अदरवाइज वो खोलेगा तो खराब कर देगा। मिसिबिलिटी विद बॉडी फ्लूइड होना चाहिए, बॉडी के जो फ्लूइड्स हैं, प्लाज्मा वगैरह है, इंट्रासेलुलर फ्लूइड है, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड है, उसके साथ ये मिसिबल होना चाहिए, घुल जाना चाहिए। And low vapour pressure to avoid problem during heat sterilization. और इसका जो, अ, वेपर प्रेशर है वो लो होना चाहिए, जिससे कि ही, अ, स्टरलाइजेशन के समय प्रॉब्लम ना हो। क्लियर है बातें? तो ये हमारे किसके बारे में बातें हो गई? व्हीकल्स के बारे में। <laughs> ठीक है, किसके बारे में बातें हो गई? हमारे सॉल्वेंट, जिसके अंदर हम लोग अपना इंजेक्शन घोल करके बनाएँगे। क्लियर है? पानी वानी पी लो। अब, अब हम क्या स्टार्ट करेंगे? एडिटिव स्टार्ट करेंगे। 5 मिनट का ब्रेक है, मुंह धुल लो, पानी पी लो, कॉपी वॉपी लेके नहीं बैठे तो कॉपी लेके बैठ जाओ। ठीक है, 5 मिनट का ब्रेक स्टार्ट कर रहे हैं। उसके बाद ले लिया ब्रेक, चलें स्टार्ट करें। मैंने पहले कहा था यार लेक्चर थोड़ा सा लंबा है, क्योंकि एक ही बार में हमको इसे फिनिश करना, कई सारे पार्ट कर देंगे तो फिर क्या होता है, एक पार्ट का दूसरा पार्ट ढूंढता है बच्चा, करता है, दिक्कत आती है। चलो एडिटिव स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो एडिटिव क्या है, हमको सबको पता है। एडिटिव वो सारी चीजें होती हैं जो हम, अ, अ, मेन एक्टिव इंग्रेडिएंट्स के अलावा इस्तेमाल करते हैं, जिससे कि क्या है, बहुत सारी चीजें सॉल्युबल बनाने के लिए, वेटिंग एजेंट हो गया, स्टेबिलिटी इंक्रीज करने के लिए, वो सब क्या होते हैं, एडिटिव होते हैं। तो कह रहा है these substances are added to increase the, ये सब्सटेंस ऐड किए जाते हैं इंक्रीज करने के लिए क्या, स्टेबिलिटी और क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट। प्रोडक्ट की क्वालिटी बढ़ाई जाएगी, स्टेबिलिटी बढ़ाई जाएगी, इसीलिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं। The following additive are commonly used in preparing stable parenteral preparation. कुछ एडिटिव यहाँ पे हैं जो कि आमतौर पे इस्तेमाल होते हैं। सबसे पहले solubilising agent, these are used to increase the solubility of drug. Drug की सॉल्युबिलिटी को इंक्रीज करने के लिए होते हैं, जो कि पानी के अंदर कम सॉल्युबल हैं, उनको ज्यादा सॉल्युबल बनाने के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है ना। Which are slightly soluble in water. तो ये क्या करते हैं, ड्रग की सॉल्युबिलिटी इंक्रीज कर रहे हैं ऐसे ड्रग के लिए जो कि स्लाइटली बहुत कम सॉल्युबल है पानी के अंदर। The solubility of drug increase by using surface active agent, पता ही है हमको, लाइक ट्विन्स एंड पॉलीसॉर्बेट। ये एग्जांपल्स याद करने पड़ेंगे, ठीक है ना, ट्विन्स एंड पॉलीसॉर्बेट और बाय यूजिंग कोसॉल्वेंट। कोसॉल्वेंट नॉन एक्वस वगैरह हम लोग इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना। तो इनकी हेल्प से हम लोग क्या है उसको सॉल्युबल बना रहे हैं। नेक्स्ट आते हैं stabiliser. The drug in the form of solution are more liable to deteriorate due to oxidation. जो सॉल्यूशन के रूप में हमारे पास दवाई मौजूद है, drugs in the form of solution, वो मोर लिएबल, वो ज्यादा, अ, लिएबल होता है कि ज्यादा इजीली डिटोरिएट, खराब हो सकती है ड्यू टू ऑक्सीडेशन, हवा लगेगी ऑक्सीडाइज हो जाएगा, ठीक है, एंड हाइड्रोलिसिस, ठीक है, अब मॉइस्चर वगैरह चला गया तो the stabilisers are added in the formulation to prevent this. तो स्टेबलाइजर का इस्तेमाल किया जाता है जो कि इसको ऑक्सीडाइज नहीं होने देंगे और हाइड्रोलाइज नहीं होने देंगे। The oxidation can be prevented by adding a suitable antioxidant such as, तो ऑक्सीडेशन को रोकने के लिए एंटीऑक्सीडेंट का इस्तेमाल करेंगे। तुम लोग चाहो तो यहाँ पर क्या सिंपल एग्जाम्पल लिख करके एंटीऑक्सीडेंट लिख करके उसके आगे एग्जांपल दे दोगे, ठीक है। इस तरह हाइड्रोलिसिस को रोकने के लिए एंटी हाइड्रोलिटिक एजेंट लिख करके एग्जांपल दे दोगे, लाइन पूरी पूरी लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो एंटीऑक्सीडेंट के एग्जांपल क्या है? Thiourea, ascorbic acid, sodium metabisulphite और the product is sealed in an atmosphere of nitrogen और कार्बन डाइऑक्साइड। तो या तो हम उसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट डालें, कौन कौन से? Thiourea, ascorbic acid, sodium metabisulphite, या प्रोडक्ट को जब हम सील करें तो आसपास का जो एटमॉस्फेयर है वहां पे एयर ना होकर के क्या होनी चाहिए? नाइट्रोजन। जब ऐसे नॉर्मल एटमॉस्फेयर में हम लोग क्या करते हैं, सील करते हैं, तो एयर अंदर ट्रैप हो जाती है, तो एयर के अंदर ऑक्सीजन भी होती है और पानी के मॉलिक्यूल भी होते हैं, तो वो क्या कर सकते हैं, ड्रग को डिटोरिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर नाइट्रोजन वाले एटमॉस्फेयर में करोगे तो अंदर नाइट्रोजन होगी, तो जब सील तोड़ोगे तो नाइट्रोजन उड़ जाएगी, बाद बाकी तुम दवाई लगा लो जाओगे, या CO2 वाले एटमॉस्फेयर के अंदर उसको सील करना चाहिए। Hydrolysis can be prevented by using non aqueous vehicle. Hydrolysis को रोकना है तो हम लोग क्या इस्तेमाल करें? नॉन एक्वस व्हीकल, जो हमने अभी पीछे पढ़ा, और by adjusting the pH of the preparation, या हम पीएच को एडजस्ट कर देंगे जिससे कि हाइड्रोलिसिस नहीं होगी। ओके, एंटीऑक्सीडेंट की अगर हम बात करें, ओके, एंटीऑक्सीडेंट ये एक्चुअली पॉइंट ना होकर के इसी के अंदर आना चाहिए। दो टाइप से होते हैं, वाटर सॉल्युबल और ऑयल सॉल्युबल, ठीक है। तो यहां पर हम इसको क्या कर लेंगे, पॉइंट ना बनाते हुए ऐसे कर देंगे, इसी के अंदर टॉपिक आ जाएगा। दो प्रकार के हैं, वाटर सॉल्युबल और ऑयल सॉल्युबल। तो वाटर सॉल्युबल में sulphurous acid, sulphurous acid salt, ascorbic acid isomer, thiol derivative, है ना, थायोयूरिया था। ऑयल सॉल्युबल के अंदर propyl gallate, butylated hydroxy, hydroxyanisole, ascorbyl palmitate, alpha tocopherol. बेटा एग्जाम्पल की अहम भूमिका होती है, अगर आप कोई चीज एक्सप्लेन कर रहे हो, एंटीऑक्सीडेंट आपने डिफाइन कर दिया, उसके बाद अगर आप एग्जाम्पल दे देते हो, वो एक बहुत अच्छा इंप्रेशन डालता है, उसके नंबर भी ज्यादा मिलते हैं आपको। तो एग्जाम्पल्स की अपनी इंपॉर्टेंस है, ठीक है ना। Buffering agent, the degradation of preparation, degradation मतलब खराब होना, प्रिपरेशन का, which is due to change in pH can be prevented by adding a suitable buffer to maintain the desired pH. कई बार पीएच में चेंजेस आते हैं जिसकी वजह से क्या होता है, ब-, आ, हमारा जो सोल्यूशन है, हमारा जो इंजेक्शन है वो खराब हो सकता है, तो उसके अंदर हम लोग क्या कर देते हैं, बफरिंग एजेंट डाल देते हैं। कौन कौन से बफरिंग एजेंट है? Acetic acid acetate, citric acid citrate, phosphoric acid phosphate, glutamic acid glutamate. कितना कंसंट्रेशन में डालेंगे और क्या पीएच मेंटेन करेंगे ये। अगर हमको पीएच चाहिए 3.5 से 3.5.7 के बीच में तो इसका इस्तेमाल कर लेंगे, 2.5 से 6 के बीच में चाहिए तो इसका इस्तेमाल कर लेंगे, 6 से 8 के बीच में चाहिए इसका चाहिए, 8 से 10 के बीच में चाहिए तो इसका, यानी कि ये दोनों बेसिक के लिए हो गए, ये दोनों एसिडिक के लिए हो जाएंगे, ठीक है ना। एसिड एसिड लिखा भी हुआ है यहाँ पे, भले ही एसिड लिखा हुआ है बट ये दोनों क्या मेंटेन कर रहे हैं, बेसिक पीएच मेंटेन कर रहे हैं, 6 से 8, 8 से 10।
ठीक है ना, इनका कंसंट्रेशन यहाँ दे रखा है। एंटीबैक्टीरियल एजेंट, बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोकेगा, अब तो सब पढ़ाई हुआ है। These substances are added in adequate quantity, एक पर्याप्त मात्रा में हम इसे ऐड करते हैं to prevent the growth of micro organism, micro organism की ग्रोथ को रोकने के लिए during storage. So these substance act as preservative. तो इन्हीं को ही हम लोग क्या बोल देते हैं, प्रिजर्वेटिव भी बोल देते हैं, ठीक है। Some typical preservative used in parenteral suspension are this, okay, ठीक है। हँसते रहो, माइंड रिलैक्स रखो, समझो, ठीक है। अभी देखो फिर बता रहा हूं, लंबा लेक्चर है, अभी समझ लो, याद करने की कोशिश मत करना, ठीक है। और या पार्ट में थोड़ा थोड़ा एक एक, एक एक पार्ट देखे कि व्हीकल आज पढ़ लिया, एडिटिव कल पढ़ोगे, इस तरह से पढ़ना, ठीक है। तो बेंजाइल अल्कोहल है, मिथाइल पैराबीन्स है, प्रोपाइल पैराबीन्स है, बेंजलकोनियम क्लोराइड है, थायोमर्सल है। देखो बेंजलकोनियम क्लोराइड, पैराबीन्स, पॉलीपैराबीन्स, ये तो हम पहले भी पढ़ चुके हैं, है ना, किसके अंदर, एंटीबैक्टीरियल एजेंट के अंदर, जो पहले हमने कुछ लेक्चर लिए हैं उसके टैबलेट वगैरह के। देन चिलेटिंग एजेंट, यहां पर चिलेटिंग एजेंट का इस्तेमाल होता है। एक्चुअली चिलेटिंग एजेंट पता ही है क्या होता है, चिलेट हम लोग पढ़ चुके हैं। ये क्या करते हैं, कॉम्प्लेक्स फॉर्म करते हैं। कई बार क्या है, मेटल्स के आयंस होते हैं, मेटल्स आयंस हमारी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में जब हम इंजेक्शन वगैरह प्रिपेयर कर रहे होते हैं वहां दिक्कत पैदा करते हैं। तो मेटल आयंस को घेर के कौन पकड़ता है, ईडीटीए, खेल खत्म। Chelating agent such as EDTA, ethylene diamine tetraacetic acid and its salt, या उसके जो साल्ट होते हैं सोडियम और potassium salt of citric acid, are added in formulation, formulation में मिलाए जाते हैं टू चिलेट। मैं पहले बता चुका हूं मेटल होता है तो ईडीटीए होता है, हम लोग डिस्कस कर चुके हैं इसको, है ना। इस तरह से पूरा पकड़ लेता है, इसको जकड़ लेता है, छह हाथ होते हैं इसके। The metallic ion, metallic ion होगा तो हम लोग किसका इस्तेमाल करेंगे, चिलेटिंग एजेंट का। Present in the formulation, thus preventing the metal ion from interfering in the manufacturing process. और इस प्रकार मेटल आयंस को हम लोग रोक देते हैं कि तू कोई दखलंदाजी नहीं देगा इंजेक्शन के फॉर्मुलेशन में, ठीक है ना, तेरे को हमने पकड़ लिया, जकड़ लिया, ठीक है। दे फॉर्म में कॉम्प्लेक्स, ये कॉम्प्लेक्स बनाते हैं, get dissolve in the solvent, और सॉल्वेंट के अंदर इसको लेकर के घुल जाते हैं कि चल भैया अंदर, अब तेरा कोई काम नहीं यहाँ पर, ठीक है। तो ये एडिटिव्स हैं, उनका कंसंट्रेशन है, तो कंसंट्रेशन भले याद ना रहे, एग्जाम्पल याद रखना है तुमको। Suspending, emulsifying and wetting agent, पुरानी चीजें जो हम पहले पढ़ते आ रहे हैं, तो क्या क्या है ये। Suspending agent are used to improve the viscosity and to suspend the particle for a long time. Suspending agent लंबे समय तक पार्टिकल्स को सॉल्यूशन के अंदर तैरता हुआ रखेगा, जिससे कि क्या है कि हमारे जो ड्रग पार्टिकल हैं जो सॉल्युबल नहीं होते हैं, क्या कहते हैं, व्हीकल के अंदर, वो सस्पेंड करते रहें, तैरते रहें, ठीक है ना। फिर है मिथाइल, इसमें क्या बोल रहा है, methyl cellulose, carboxy methyl cellulose, gelatin, acacia are commonly used suspending agent. Example must है, ये सब आपको पता है। इमल्सिफाइंग वेटिंग एजेंट डेफिनेशन वही है जो पहले पढ़ी थी आपने, ठीक है ना। अब केवल एग्जांपल यहां समझना है। Emulsifying agent use to used in sterile formulation for this purpose lecithin, mark कर लेंगे किसका इस्तेमाल हो रहा है, लेसिथिन का।
The wetting agent are used to reduce the interfacial tension between the solid part. Wetting agent ताकि वो गीले हो जाए, है ना। अगर पानी या पानी के साथ वो डिजॉल्व नहीं हो रहे हैं, भींग नहीं रहे हैं, तो अगर पानी में डिजॉल्व नहीं होगा तो तैरेंगे ऊपर, तो वेट कर देते हैं तो पानी के अंदर आ जाते हैं फिर ये, ठीक है। तो ये क्या करते हैं, इंटरफेशियल टेंशन, इसको भी जिक्र कर चुके हैं हम लोग पुराने लेक्चर्स में। इनके जो आपस में तनाव होता है उसको कम कर देता है, तो इजीली ये गीले हो जाते हैं पानी के साथ, क्योंकि एक्चुअली होता क्या, मेन दवाई ये रही, ठीक है, इसके ऊपर वेटिंग एजेंट अपनी परत बना लेता है एक, और फिर ये पानी, यहाँ पे पानी होता है, पानी के साथ इजीली ये मिल जाता है, मिल जाता है मतलब तैरता रहेगा, फिर वेट हो जाता है। Solid particle and liquid so as to prevent the formation of lump. अब इस प्रकार इससे क्या है कि ये सा-, अगर ये, ये ऊपर की परत नहीं होती तो सारे के सारे जो पार्टिकल्स है ना दवाइयों के, वो आपस में जुड़ जाते हैं, एक लंप, एक ढेर सा बना लेते, तो वो लंप नहीं बनेगा अब। They also act as anti-foaming agent to subside the foam produced during shaking of the preparation. ये एंटी-फोमिंग एजेंट का भी काम करते हैं जिस समय शेकिंग वगैरह होती है प्रिपरेशन बनते वक्त, जब शेकिंग वगैरह हो रही होती है तो एंटी फोमिंग एजेंट का भी काम करते हैं, फॉर्म नहीं बनने देंगे। टोनिसिटी फैक्टर वेरी इंपॉर्टेंट, यहां से डायरेक्ट क्वेश्चन भी आया, आ सकता है। टोनिसिटी का मतलब क्या होता है ना, आइसोटोनिक। तो parenteral preparation should be isotonic with blood plasma और बॉडी फ्लूइड्स। बॉडी का कोई भी फ्लूइड है, एक्स्ट्रा सेलुलर, इंट्रासेलुलर, प्लाज्मा है, उसके साथ इसको क्या होना चाहिए, आइसोटोनिक होना चाहिए। The isotonicity of the solution may be adjusted by adding sodium chloride, dextrose, boric acid, etcetera in suitable quantity, है ना। तो आइसोटोनिसिटी हम लोग उसकी, आ, सेट कर सकते हैं। These substances should be compatible with other ingredients of the formulation. इन सब्सटेंसेस को कॉम्पेटिबल भी होना चाहिए। कॉम्पेटिबल मतलब ये नहीं कि आ तो गए टोनिसिटी सेट कर दी, पता चला दवाई की रेट लगा दी, उसके बाद रेट कर गए और खराब कर दी, ऐसा नहीं होना चाहिए। कॉम्पेटिबल होना चाहिए, साथ साथ रहेंगे, साथ साथ चलेंगे, ठीक है, compatible. Examples of tonicity adjuster या मॉडिफायर are glycerine, lactose, mannitol, dextrose, NaCl, sodium. यहाँ पे एग्जांपल दे दिए, यहाँ पे एग्जांपल रिपीट हो गए ये, ठीक है ना। तो ये एग्जांपल याद रखने हैं टोनिसिटी का मतलब और उनकी क्या खासियत होनी चाहिए, कॉम्पिटिबल विद अदर इंग्रेडिएंट्स, दूसरे इंग्रेडिएंट्स जो होते हैं हमारे इंजेक्शन के अंदर उसके साथ कॉम्पिटिबल होने चाहिए। इंपॉर्टेंस ऑफ टोनिसिटी, टोनिसिटी की इंपॉर्टेंस क्या है, तो देखो यहाँ पे साफ सीधी सी बात है, समझ लेते हैं इसको। अगर तुमने जो, आ, वो बनाया है, सॉल्यूशन तैयार किया है, ठीक है, इंजेक्शन, और वो कैसा है, हाइपोटोनिक है। कैसा है, हाइपो। हाइपो का मतलब क्या है, उसका कंसंट्रेशन कम है। तो ऐसी अवस्था में क्या होगा, उसके अंदर से पानी जो हमारे आरबीसी है, रेड ब्लड सेल है, जो ये जो हाइपोटोनिक है, तो पानी जो है इन सेल के अंदर घुसेगा और निकलेगा कम, तो फूलेंगे फूलेंगे फूलेंगे, फूट जाएंगे, बस्ट कर जाएंगे। तो क्या हो जाएगा, बस्टिंग। तो याद रखना हाइपोटोनिक, तो मैं लिख देता हूं हाइपोटोनिक होंगे तो बस्टिंग हो जाएगी। अगर आइसोटोनिक होंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, जितना पानी अंदर जाएगा उतना ही पानी बाहर निकल आएगा। ये कौन सी कंडीशन होगी? आइसोटोनिक। और अगर हाइपरटोनिक है, क्या है ये? हाइपरटोनिक, यानी कि बाहर का जो हमारा लिक्विड है, हमारा सॉल्यूशन है, उसका कंसंट्रेशन ज्यादा है। जब कंसंट्रेशन ज्यादा होगा तो सेल के अंदर से पानी ज्यादा मात्रा में बाहर निकल के आएगा और ये सिकुड़ जाएंगे। इस सिकुड़ने के लिए जो प्रोसेस होती है उसे हम कहते हैं क्रीनेशन। क्या होती है? क्रीनेशन। तो हाइपरटोनिक अगर होगा हमारा सॉल्यूशन तो ब्लड सेल्स क्रिनेट कर जाएंगे, आइसोटोनिक में नॉर्मल रहेंगे। हाइपोटोनिक होगा तो ये बस्ट कर जाएंगे क्योंकि पानी उस सॉल्यूशन का इंजेक्शन का निकल निकल के ब्लड, रेड ब्लड सेल के अंदर घुसेगा। इसीलिए इसकी इंपॉर्टेंस है, क्योंकि अगर ये आइसोटोनिक नहीं होंगे तो क्या होगा, हम लोगों की मौत भी हो सकती है। ठीक है, देखो, an isotonic solution is one that exhibit the same effective osmotic pressure. चाहे हम कह लें कि इफेक्टिव ऑस्मोटिक प्रेशर सेम है, चाहे हम कह लें कि कंसंट्रेशन सेम है, same as red blood cell, कुछ भी कह सकते हैं, as blood serum, blood serum कह लो या आरबीसी कह लो, एक ही बात है। आ, सीरम का मतलब सीरम ऐसे अलग होता है, लेकिन ब्लड सीरम का मतलब हो गया जो वहां का फ्लूइड है और वहां के जो सेल्स हैं। Isotonicity is important for parenteral preparation because if the solution is isotonic with blood, कह रहा है ये इंपॉर्टेंट है, जरूरी है। अगर वो आइसोटोनिक होगा ब्लड के साथ, the possibility of product penetrating the RBC and causing haemolysis, तो इसकी जो संभावना है कि प्रोडक्ट पेनिट्रेट करे, प्रोडक्ट जो है ब्लड के अंदर घुस जाए और हीमोलिसिस कर दे। ये जो यहाँ पे फूटा है, ये बस्टिंग हुई है, इस बस्टिंग के लिए वर्ड क्या इस्तेमाल होगा? हीमोलिसिस। क्या वर्ड इस्तेमाल हो जाएगा? हीमोलिसिस। ठीक है ना, जब बस्टिंग के लिए वर्ड क्या हो गया? हीमोलिसिस इज रिड्यूस्ड, तो इसकी संभावना गिर जाएगी। For hypertonic solution crenation and for hypotonic solution haemolysis will occur. तो अगर हाइपरटोनिक होगा तो क्रिनेशन, वन मार्क्स क्वेश्चन बेटा मार्क कर लेंगे, ये वन मार्क्स क्वेश्चन है। हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में क्या होता है? क्रिनेशन। हाइपो में क्या होगा? सेल बस्ट कर जाएंगे या हीमोलिसिस हो जाएगी। हीमोलिसिस मतलब सेल टूट टूट के, लाइसिस, लाइसिस का मतलब होता है टूटना, आरबीसी का टूटना, लाइसिस, लाइस कर जाएंगे, फूट जाएंगे। बात समझ में आई? अब आते हैं हम लोग, हमारे पास वो पुराने वो मतलब, एडिटिव्स की बातें खत्म हो गई हैं, हमने एडिटिव पढ़ लिया, अब हमको सब कुछ पता चल गया उसके बारे में। अब हम पढ़ेंगे कि ये बनाए कैसे जाते हैं, इनकी मैन्युफैक्चरिंग कैसे होती है, है ना, प्रिपरेशन कैसे होती है। तो बात करें अगर प्रिपरेशन की, तो production facility of parenterals, production facility, अगर प्रोडक्शन फैसिलिटी की बात करें तो वहां पर हम उसको पांच एरिया में डिवाइड कर सकते हैं।
एक एरिया होगा क्लीनअप एरिया, जहां पे हम लोग जितना भी वायल, एम्पुल जो भी चीजें हैं उनको सबको साफ सुफ करेंगे। दूसरा होगा प्रिपरेशन एरिया, जहां पे हम सारा मेडिसिन वगैरह मिलाएंगे, तैयार करेंगे, ठीक है ना। एक होगा एसेप्टिक एरिया, जहां पे फाइनली क्या होती है हमारी फिलिंग वगैरह होती है, ठीक है, फिलिंग वगैरह होगी दवाइयों की, वो एसेप्टिक एरिया होती है। देन क्वारंटाइन, फिलिंग होने के बाद हम लोग क्या करते हैं, दवाई को कुछ समय के लिए एक जगह रख देते हैं, क्योंकि हमें सैंपलिंग भी करनी है, क्वालिटी कंट्रोल टेस्ट भी करना है, ठीक है ना, तब तक के लिए दवाई एक जगह रहती है। फिर फाइनली जब हम लोग कहते हैं कि हाँ मेरा ये जो बैच बन के तैयार हुआ है ये पूरा फिट है, सेट है, तब मैं फिनिशिंग दूंगा और पैकेजिंग एरिया में ले जा करके उसको लेवल लेवल लगा लोगों करके उसे पैक कर दूंगा। बात समझ में आई? तो हम इस तरह से पांच एरिया में इसको हम डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। तो ठीक है, हम हर एक एरिया की बात नहीं करेंगे, हम अपना मान मेनली बात करेंगे अपना, हमें क्या करना है, प्रोसेस करवानी है, यानी कि हम बात करेंगे एसेप्टिक प्रोसेसिंग की, प्रोडक्शन प्रोसीजर, आखिरकार प्रोड्यूस कैसे किए जाते हैं, स्टेप बाय स्टेप उसमें कुछ बातें हैं, फटाफट देख लेते हैं। तो कह रहा है the parenteral drug manufacturing process include, क्या क्या है इसके अंदर, कंपाउंडिंग, ठीक है, दवाई जो ले लेकर आएंगे, ये भी चाहिए, ये भी चाहिए, ये भी चाहिए, ठीक है। देन मिक्स करेंगे, फिल्ट्रेट करेंगे, फिल करेंगे, टर्मिनल स्टरलाइज करेंगे, लाइफिलाइजेशन करेंगे, closing and sealing, sorting, sort out करेंगे और इंस्पेक्शन जांच करेंगे, लेवल करेंगे और फाइनल पैकेजिंग फॉर डिस्ट्रीब्यूशन। तमाम चीजें जो होती हैं एक, अ, मैन्युफैक्चरिंग डिपार्टमेंट में, वो सारी चीजें यहां पर होंगी। अब aseptic process requirement adds more complications. अब ये चीज ध्यान रखेंगे बेटा, मैं, अ, शायद बताया भी था कि जो एसेप्टिक कंडीशन है वो सिर्फ और सिर्फ स्टेराइल के लिए होती है, हर किसी के लिए नहीं होती है। तो aseptic process requirement add more complication but assures, जो एसेप्टिक रिक्वायरमेंट है ना वो इस प्रोसेस को थोड़ा सा और मुश्किल बना देती है, क्योंकि हमें एसेप्टिक माहौल में ही, जिससे कि किसी प्रकार का फिलिंग करते वक्त कंटेमिनेशन ना हो जाए, ठीक है, ओके। तो हमको एसेप्टिक रिक्वायरमेंट जो चाहिए होती है थोड़ी मुश्किल होती है, लेकिन ये सुनिश्चित करती है that all doses form manufacturers are free from contamination of microbial. Aseptic condition ये सुनिश्चित कर देती है कि जो हमने फिलिंग करी है, दवाइयां भरी है, इंजेक्शन बना के तैयार किए हैं, उसमें किसी प्रकार का माइक्रोबियल ग्रोथ नहीं है, किसी प्रकार का एंडोटॉक्सिन नहीं है, किसी प्रकार का विजिबल पर्टिकुलेट मैटर, यानी कि जो मेरी दवाई है वो एकदम क्लियर का है। अब the manufacturing process initiate with the procurement of approved raw material. Obviously बात है, शुरुआत कहां से होती है, जो रॉ मटेरियल अप्रूव किया गया है कि हाँ हमें ये वाला रॉ मटेरियल लेके आना है, तो वहीं से इसकी शुरुआत होती है। हम उसको इकट्ठा करते हैं, उसमें अंदर ड्रग हो सकता है, एक्सीपिएंट हो सकते हैं, व्हीकल होंगे, एंड प्राइमरी पैकेजिंग मटेरियल उसको भी लेके आएंगे, क्या क्या चीज चाहिए पैकेजिंग के लिए, container, closure and ends with, और इसका अंत होता है the sterile product sealed in its dispensing package. Finally क्या हो रहा है, वो सील कर दिया जा रहा है, ठीक है। फॉलोइंग स्टेप्स आर फॉलोड, ये सारे स्टेप्स होते हैं इसके अंदर, देखें जरा कौन कौन से स्टेप हैं। तो सबसे पहले क्या है, cleaning of containers and closure. तो इसके अंदर मन से बना के भी लिख सकते हो, लेकिन हमें एक चीज यहाँ पे केवल क्या चीज ध्यान रखनी है कि हम इसको क्लीन किससे करते हैं, ठीक है, सोडियम पायरोफॉस्फेट से।
All the container closure, closure है ना जो रबड़ वगैरह लगाई जाती है वाइल्स के ऊपर, and equipment which are required during the preparation, जो भी इक्विपमेंट है जिसके अंदर दवाइयां वगैरह बनेगी, ठीक है, पेरेंटल प्रोडक्ट के लिए, उसको थॉरोली पूरी तरीके से साफ करेंगे with detergent and washing is done with tap water. Detergent से साफ करने के बाद डायरेक्ट मैन्युफैक्चरिंग नहीं करेंगे, फिर उसके बाद टैप वाटर चलाएंगे जिसकी वजह से अगर कहीं पे कोई डिटर्जेंट छूट गया है अंदर तो वो साफ हो जाएगा। उसके बाद हम लोग उसे क्लीन डिस्टिल वाटर से साफ करेंगे और finally rinse with water for injection. इतनी बार इक्विपमेंट्स को धुलाई की जाती है जिससे कि कोई दूसरे कण ना रह जाए उसके अंदर। कण रहेगा तो वाटर फॉर इंजेक्शन का लास्ट में बचेगा, वो हमें नुकसान नहीं पहुंचाएगा, ठीक है। अब कुछ लोग सोचते होंगे इस तरीके से बच्चों के दिमाग में आता होगा यार हमने सर्फ लगा के धुल तो दिया कंटेनर और उसके अंदर साबुन रह जाएगा तो, तो साबुन नहीं रहता उसके अंदर। इतना प्रोसेस होता है जाकर के, तब जाकर के फाइनल ड्रग दवाई की मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट होती है। Rubber closure are washed with hot solution of 0.5% sodium pyrophosphate. जो रबड़ होती है उसको हम इससे वॉश करते हैं in water. The closures are then removed from the solution. जो क्लोजर्स होते हैं उसको फिर सॉल्यूशन से निकाल लेते हैं, फिर उसको भी धोते हैं हम लोग water followed by rinsing with filtered water for injection. Finally उसको फिर हम लोग वाटर फॉर इंजेक्शन से धोते हैं, यानी कि आखिरी जो धुलाई होगी वो वाटर फॉर इंजेक्शन से होती है। Clear? On a small scale washing is done manually. छोटे स्केल पर लोग हाथों से धुल लेंगे, बड़े स्केल पे ये सारा काम मशीनें करती हैं। क्लियर है? प्रिपरेशन ऑफ सॉल्यूशन। अब हमने पहले क्या कर लिया, सारा कंटेनर धुल के तैयार कर लिया। अब सॉल्यूशन बनाएंगे हम लोग, दवाई वगैरह बना के तैयार करके सॉल्यूशन तैयार करेंगे। The various ingredients of formulation of parenteral preparation are weighed, सबको तौल लेंगे कितना कितना चाहिए, and collected in preparation room, और सबको प्रिपरेशन रूम में लाके इकट्ठा कर लेंगे। The raw material required in the preparation of parenteral product should be pure, वो प्योर होना चाहिए, उसमें किसी प्रकार का इंप्योरिटी नहीं होनी चाहिए। Water for injection free from pyrogens and micro organisms are used. जो वाटर फॉर इंजेक्शन हम लोग इस्तेमाल करेंगे वो पायरोजन फ्री होना चाहिए, माइक्रो ऑर्गेनिज्म नहीं होने चाहिए उसके अंदर, ठीक है। Okay, the industrial pharmacist should decide. अब जो इंडस्ट्री का फार्मासिस्ट होता है वो डिसाइड करेगा द ऑर्डर ऑफ मिक्सिंग, किस ऑर्डर में कौन सी दवा या इंग्रेडिएंट को मिक्स करना है, and exact method of preparation, और सही तरीका बनने का कौन सा है वो डिसाइड करेगा, to be followed before preparing the parenteral product. तो पेरेंटल प्रोडक्ट को बनने से पहले जो इंडस्ट्री का फार्मासिस्ट होता है वो डिसाइड करेगा किस ऑर्डर में दवाइयों को मिक्स करना है और कौन सा तरीका फॉलो किया जाएगा। The parenteral preparation must be prepared under strict aseptic condition. एकदम स्ट्रिक्ट एसेप्टिक कंडीशन के अंदर हमें क्या है, पेरेंटल प्रिपरेशन को तैयार करना है। The ingredients are accurately weighed, इंग्रेडिएंट्स को हम लोग एकदम सही से नापना है। सब देखो ये जो बातें हैं यहाँ पर, ये मन से बना के भी लिख सकते हो, पहले बता रहा हूँ। देखिए मैंने लिखा है तो मैं उसको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ठीक है ना। तो इसको चाहो तो आप लोग फास्ट फॉरवर्ड करके देख सकते हो। The ingredients are accurately weighed, उनको सही से नापना है, अलग-अलग नापना है और डिसॉल्व करना है व्हीकल के अंदर as per method of preparation. जो मेथड ऑफ प्रिपरेशन यहाँ डिसाइड हुआ है उसी के according. The parenteral solution so form, अब जो पेरेंटल सॉल्यूशन बन जाएगा pass through the bacteria proof filter, फिर हम उसे बैक्टीरिया प्रूफ फिल्टर पेपर से पास कराएँगे कि अगर कोई बैक्टीरिया वगैरह होगा तो फिल्टर हो जाएगा। सच एज फिल्टर कैंडल, नाम याद रखेंगे, very important. Bacteria proof filter paper कौन कौन है? Filter candle, seeds filter, membrane filter, sintered glass filter, ठीक है। The primary objective of filtration is to clarity clarify the solution by removing foreign particle. सबसे पहला ऑब्जेक्टिव होता है कि किसी प्रकार का कोई फॉरेन पार्टिकल एक तो वो हट जाएगा, ठीक है। If the parenteral preparation are required to be sterilized by means of bacteria proof filters, अगर हमें पेरेंटल प्रिपरेशन को स्टरलाइज करना है बाय बैक्टीरिया प्रूफ फिल्टर के फिल्टर के द्वारा, यानी कि जो बैक्टीरिया प्रूफ फिल्टर पेपर होते हैं उनके द्वारा, पेपर नहीं कहेंगे, बैक्टीरिया प्रूफ फिल्टर्स होते हैं वो अलग होते हैं, पेपर तो डिजॉल्व हो जाएगा, ठीक है ना। उससे अगर हमें इसे स्टरलाइज करना है तो filtration should be done under strict aseptic condition, obviously बात है, तो हमें स्ट्रिक्ट एसेप्टिक कंडीशन को फॉलो करना है to avoid contamination on filtered solution before it is finally transfer to the final container and sealed. इससे पहले कि उसे हम लोग ट्रांसफर करें और सील करें, तो स्ट्रिक्ट एसेप्टिक कंडीशन के अंदर हमें बैक्टीरिया प्रूफ फिल्टर से हमें इसे फिल्टर करेंगे, स्टरलाइज करेंगे। नाउ फिल्टर हो गया, सब कुछ हो गया, सॉल्यूशन कंटेनर हमारे रेडी है, सॉल्यूशन बनकर तैयार हो गया है। अब हम क्या कर देंगे, भर देंगे उसके अंदर। भरने के बाद फिलिंग और sealing. The filtered product is filled, जो छन के आके तैयार हो गया है प्रोडक्ट, उसको भर देंगे इनटू द फाइनल कंटेनर, है ना। फाइनल कंटेनर हमारा क्या हो सकता है, एम्पूल हो सकता है, वाइल हो सकती है, एंड ट्रांसफ्यूजन बोटल्स हो सकती हैं, which are previously clean and dried, जिनको कि हमने पहले धुल लिया था और सुखा लिया था। Ampoules are used for filling single dose whereas vials are used for filling multi dose. अगर हमें सिंगल डोज बनाना है तो एम्पुल लेंगे, कई सारे डोज में कन्वर्ट करना है तो वाइल्स का इस्तेमाल करेंगे। Bottles are meant for filling transfusion fluid, और बोतल का इस्तेमाल अगर हम ट्रांसफ्यूजन फ्लूइड बना रहे हैं तो बोतल का इस्तेमाल होगा। ओके, तो अब सारी बातें रिपीट हो रही हैं पुरानी वाली, सारे टर्म्स पुराने रिपीट हो रहे हैं। ओके, अब क्या कह रहा है, small scale filling done manually, छोटे स्केल पे हाथों से कर लिया जाता है, ठीक है, यूजिंग हाइपोडर्मिक सिरिंज, एक खास तरह की सिरिंज होती है, उसकी हेल्प से हम लोग लेंगे, बड़ी सी होती है, ऐसे नहीं, ऐसे मान लो जैसे कि नहीं अपने भैंसे वाली जो सुई होती है उससे भरा खींचा भर लिया, भरा खींचा भर लिया, ठीक है। And needle on large scale filling is done by automatic filling machine, large scale पर ऑटोमेटिक फिलिंग मशीन होती है। The sterile powders are filled into container by individual weighing or by using automatic semi-automatic machine.
The sterile powder, जो स्टेराइल पाउडर्स होते हैं उसको हम लोग क्या करेंगे, एक एक करके तौलेंगे और भर देंगे अगर हाथ से भर रहे हैं, या फिर आजकल तो क्या है ऑटोमेटिक और सेमी ऑटोमेटिक मशीन आ रही है उसके द्वारा भर जाता है। The filling operation is carried out under strict aseptic condition. ये देखो वर्ड बार बार आ रहा है कि हमें एसेप्टिक कंडीशन फॉलो करना है। During the filling of ampoule care should be taken that the solution should be filled below the neck. जो उसका नेक होता है उसके नीचे रहना चाहिए। During the filling of ampoule care should be taken that the solution should be filled below the neck of ampoule and the solution should not touch the neck of ampoule. Solution touch क्या टच नहीं करेगा, neck of the ampoule touch नहीं करेगा। बात समझ में आ रही है? ओके ठीक है। तो जब भी हम उसको भरेंगे तो उसकी नेक तक ही भरेंगे, उसके ऊपर नहीं भरेंगे, अदरवाइज क्या होता है सीलिंग वगैरह में प्रॉब्लम आती है। Sealing should be done immediately after filling. भरने के तुरंत बाद हम क्या कर देंगे, सील कर देंगे। Ampoules are sealed manually on small scale by rotating the neck. ठीक है ना, तरीका क्या होता है एम्पुल को सील करने का, एम्पुल देखो कुछ इस प्रकार के होते हैं, ऐसे लंबे से होते हैं स्टार्टिंग में। हमारे पास क्या होता है, हीट करते हैं, हमारे पास कुछ हीट करने का सिस्टम होता है या बुनसन बर्नर होता है, हमारे पास एक औजार टाइप का रहेगा, ठीक है ना, उसमें हम लोग क्या करें, यहाँ से हीट करते हैं और ऊपर जो होता है ना इसको ऐसे रोटेट करते हैं। तो जब रोटेट करते हैं और हीट करते हैं, कांच होता है, कांच पता ही है हीट होने से पिघलता है, तो यहाँ से पिघल जाता है ये, और ये इस तरह से यहाँ पे सील हो जाता है, और ये पार्ट पिघल करके इतना अलग हो जाएगा, ये पार्ट ऐसे सील हो जाता है और ये पार्ट ऐसे इतना पार्ट अलग हो जाता है, और इस तरह से मेरा एम्पुल बनके तैयार हो जाता है। ये बात समझ में आई? तो सीलिंग शायद हो सकता है आप लोगों को आपके कॉलेज वगैरह में भी सिखाई गई होगी, ठीक है। तो वो बहुत सिंपल होता है सील करना, आग से कर देते हैं, अदरवाइज मैनुअली नहीं करना है तो हम लोग किससे करते हैं फिर, हमारे पास मशीन्स होती हैं, तो क्या रोटेटिंग द नेक है ना, नेक को ऐसे ऐसे रोटेट करेंगे और हीट करेंगे तो हो जाता है, सील हो जाता है। In the flame of Bunsen burner. But on large scale ampoule sealing machine is used in which tip of ampoule is used to fuse to seal it. ठीक है ना, उसका टिप जो होता है उसको फ्यूज करके सील कर दिया जाता है अगर मशीन के थ्रू करवाएँगे। The vials and transfusion bottles are sealed by closing its opening with rubber closure. Vials और जो ट्रांसफ्यूजन बोटल्स होती है ना, ऊपर रबड़ लगी होती है, फिट कर दिया थी रबड़, और फिर the rubber closure are held in place by crimping the aluminium cap. तो रबड़ हट ना जाए, खुल ना जाए या कोई खोल के उसके अंदर कुछ मिला ना दे, तो हम लोग क्या करते हैं उसके ऊपर एल्यूमिनियम कैप लगा देते हैं, विच आर डन मैनुअली और बाय मैकेनिकल मींस, है ना। वो एल्यूमिनियम कैप की क्रिम्पिंग कर देते हैं, देखो ना एल्यूमिनियम का होता है, खोलते हैं उसके नीचे रबड़ होती है फिर।
ठीक है, फिर हमारे पास प्रोसेस आती है, हमने क्या कर लिया, सब कुछ कर लिया, फिल कर दिया। फिल करने के बाद अब हम करेंगे स्टेरलाइज। पूरा जो प्रोडक्ट बनके हमारा तैयार हो गया है उसको हम क्या करेंगे, स्टरलाइज करेंगे। The parenteral preparation should be immediately sterilize after sealing. Seal करने के तुरंत बाद हमें क्या करना है, स्टरलाइज करना है इन इट्स फाइनल कंटेनर, अपने फाइनल कंटेनर में। The sterilization is done by any one of the method of sterilization. कोई भी एक मेथड अपना लेंगे which depend on nature of medicament present in the parenteral preparation. हमारी पेरेंटल प्रिपरेशन में किस प्रकार की दवाई मौजूद है उसके हिसाब से हम स्टेरिलाइजेशन मेथड को अपनाएँगे। क्लियर है? आगे देखते हैं। फॉर थर्मोस्टेबल मेडिकामेंट, अगर मेरी दवाई है वो कैसी है, थर्मोस्टेबल है, हीट का उसके ऊपर कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। ऐसी स्थिति में हम लोग पेरेंटल प्रोडक्ट को स्टरलाइज करेंगे either by autoclaving at the temperature of 115 से 116 डिग्री सेंटीग्रेड, है ना, ऑटोक्लेविंग मशीन होती है, ठीक है, वहाँ पे हम टेम्परेचर सेट करते हैं 115 16 का 30 मिनट के लिए, और 121 डिग्री सेंटीग्रेड फॉर 20 मिनट, या फिर हम लोग 121 डिग्री का टेम्परेचर सेट करते हैं 20 मिनट के लिए, और in hot air oven at 160 degree centigrade, या फिर हॉट एयर ओवन, एक ओवन होता है उसके अंदर गर्म हवा निकलती है, 160 डिग्री तक के लिए किया जाता है 2 घंटे के लिए। तो तरीका जो भी है, हम लोग, मैंने कहा ना, डिपेंड करेगा कि मेरा प्रोडक्ट कैसा है, उसके हिसाब से मैं अपना स्टरलाइज करने का तरीका अपनाऊँगा। थर्मोलेबाइल प्रिपरेशन, अगर हीट से प्रिपरेशन मेरी खराब हो जाती है तो क्या करेंगे, हीट करने में प्रिपरेशन मेरी खराब हो सकती है तो इसको स्टरलाइज करेंगे by filtration through suitable bacteria proof filter. तो ये काम हमें पहले करना पड़ेगा जो हमने पहले किया भी था। तो हम लोग उसको सिंपली क्या करते हैं, बैक्टीरिया प्रूफ फिल्टर से फिल्टर करवा लेते हैं। Parenteral preparation which are sterilized by filtration method may contain suitable bacteriostatic agent to prevent the growth of microorganism, जिसको कि हम लोग, आ, बैक्टीरिया प्रूफ फिल्टर से, आ, फिल्टर करवाते हैं, स्टरलाइज करवाते हैं, उसके अंदर, ठीक है ना, हम लोग बैक्टीरियोस्टेटिक एजेंट भी डाल के रखते हैं जिससे कि बैक्टीरिया ग्रोथ ना हो। When the solutions are used for intravenous और इंट्राथिकल इंजेक्शन इन डोजेस, अगर आईवी या इंट्राथिकल हम लोग इस्तेमाल करें, थिकल पता है ना, स्पाइन में, एक्सीडिंग 15 एमएल और वो 15 एमएल से ज्यादा की डोज है, the bacteriostatic agent should not be used. देखा, जैसी डोज बढ़ी बैक्टीरियोस्टेटिक एजेंट इस्तेमाल नहीं हो रहा है। ऊपर हमने जब पढ़ा था तो क्या था, जो लार्ज वॉल्यूम parenterals होते हैं उसके अंदर भी हम लोग बैक्टीरियोस्टेटिक एजेंट का इस्तेमाल नहीं करते हैं। The sterilize product is filled into the final container and sealed. जो स्टेरिलाइज प्रोडक्ट होते हैं फिर फाइनली हम उसे फिल करते हैं और सील कर देते हैं। The process of filtration, filling and sealing are done under aseptic condition. ठीक है, उसको करेंगे तो एसेप्टिक कंडीशन के अंदर करेंगे।
नाउ सब कुछ हो गया, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, एवुलेट करते हैं। अभी हमने उसके अंदर लेबलिंग वगैरह नहीं करी है, हमारा सैंपल बनके मतलब पूरा प्रोडक्शन बनके तैयार हो गया है। हम उसे एवुलेट करेंगे। एवुलेट करने के लिए the finished parenteral product are subjected to the following test in order to maintain quality control. कुछ टेस्ट हैं जैसे कि स्टेरिलिटी टेस्टिंग करते हैं, क्लैरिटी टेस्ट करते हैं, लीकेज टेस्ट करते हैं और पायरोजन टेस्ट करते हैं। अगर ये सारे टेस्ट वो पास कर लेता है तब हम मानते हैं कि हमारा सैंपल जो हमारा प्रोडक्शन हुआ है वो परफेक्ट हुआ है। इनको पढ़ेंगे अभी बारी बारी से, इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। जब वो हो जाएगा, एवोल्यूशन हो जाएगा, तब फाइनली अभी प्रोडक्शन चल रहा है हमारा, मैन्युफैक्चरिंग चल रही है, तो जैसे ही वो हो जाएगा उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, पैकेजिंग और लेबलिंग, ये सबको पता है। After evaluation of parenteral preparation the ampoules, vials and transfusion bottles are properly labelled. उसको हम लोग प्रॉपरली लेबल कर देंगे, पैक कर देंगे। लेबल के अंदर क्या-क्या चीजें होंगी, नेम ऑफ प्रिपरेशन सबको पता है, क्वांटिटी ऑफ प्रिपरेशन सबको पता है, manufacturing LIC number, batch number, date of manufacturing, expiry, storage condition, retail price और मैन्युफैक्चरर एड्रेस, ये सब तो होता ही है, लिख देंगे मन से बना के, ठीक है ना। नाउ अब जो इससे पहले वाला टॉपिक था एवोल्यूशन वाला, इसके अंदर की हमें कुछ बातें समझनी है, इंपॉर्टेंट है कि quality control test of parenteral product, manufacturing हो गई, ठीक है, रिलैक्स, शांत हो जाओ, बस लास्ट टॉपिक बचा है, ठीक है, खुश हो जाओ, बस और पंद्रह मिनट की क्लास बची। Okay, the following are evaluation test for parenteral. ये कुछ पेरेंटल के टेस्ट, अ, जो हम इंजेक्शन बना के तैयार करते हैं उनके लिए कुछ टेस्ट होते हैं, sterility test, clarity test, leaker test और पायरोजन टेस्ट। फटाफट देखते हैं। स्टेरिलिटी टेस्ट का मतलब क्या वो प्रिपरेशन मेरा बांझ है, मतलब किसी प्रकार का माइक्रोब्स तो नहीं है। तो माइक्रोब्स को हमको तुमको सबको पता, हम लोग क्या करते हैं, कल्चर करते हैं, है ना। तो सिंपल सी बात है, जो सैंपल होगा, जैसे मान लो मेरा कल्चर है अगार अगार वाला, है ना, सैंपल को लेकर के थोड़ा सा बूंद यहाँ गिरा दूँगा मैं, अगर बैक्टीरिया होगा तो यहाँ पे ग्रो कर जाएगा, ग्रो कर जाएगा तो समझ में आ जाएगा कि ये अभी क्या है, स्टेराइल नहीं है। तो बस यहाँ पे हमारे पास स्टेरिलिटी टेस्ट कर रहे हैं, दो मेथड हैं। It is method carried out to detect confirm absence of any viable form of microbes. Microbes की कोई जिंदा, वायबल का मतलब होता है जिंदा रूप तो नहीं है, मरा हुआ है तो फर्क नहीं पड़ता, वो हमें नुकसान नहीं पहुंचाएगा, कोई जिंदा रूप तो मौजूद नहीं है। The method used for sterility test are direct transfer method और मेम्ब्रेन फिल्ट्रेशन मेथड। तो डायरेक्ट ट्रांसफर मेथड में क्या है, हम लोग यही वाला मेथड हुआ, डायरेक्ट सैंपल खोला, उड़ेल दिया कल्चर में, बैक्टीरिया होगा तो ग्रो कर जाएगा, ठीक है। Suitable for sample with small volumes, छोटे वॉल्यूम के सैंपल के लिए सूटेबल है। Volume of the product is not more than ten percent of the volume of the medium. यहाँ तो मैंने अगर अगर लिया, हो सकता है हम कोई लिक्विड सॉल्यूशन ले रहे हो, तो टोटल जो है मेरे पास जो सैंपल होता है वो टेन परसेंट से ज्यादा नहीं होना चाहिए मीडियम से, ठीक है। मीडियम मतलब जिसके अंदर हम डाल रहे हैं। Suitable method for aqueous solution, oily liquid, ointment and cream. किस किस के लिए सूटेबल है ये? सॉल्यूशंस के लिए, ऑयली लिक्विड के लिए, ऑइंटमेंट एंड क्रीम्स के लिए।
यहाँ पे एंड आ जाएगा, ठीक है। डायरेक्ट इनऑकुलेशन, इनऑकुलेट मतलब होता है किसी चीज के अंदर कोई चीज डाल देना, यानी कि मेरे पास सपोज ये टेस्ट ट्यूब है, इसके अंदर ये मीडियम भरा हुआ है, इस मीडियम में बैक्टीरिया आराम से ग्रो कर जाएगा, ठीक है। मैंने क्या किया, अपना सैंपल लिया, तोड़ा और थोड़ा सा यहाँ से लेकर के इसमें डाल दिया, ठीक है ना। और अगर बैक्टीरिया ग्रो करेगा तो यहाँ मेरे को समझ में आ जाएगा। ओके, तो ये जो मैंने यहाँ से सैंपल लेके इसके अंदर डाला है ना, इसी को कहते हैं इनऑकुलेट। इसी को क्या कहते हैं, inoculate. Inoculation of culture medium, ये कल्चर मीडियम था, मीडियम मतलब culture medium. Suitable quantity of the preparation to be examined is transferred directly. Suitable quantity transfer कर देते हैं डायरेक्टली, सैंपल में डाल देंगे into the appropriate culture medium and incubate. Incubate मतलब, आ, एक खास तरह के माहौल में इसको छोड़ देंगे टेम्परेचर में, आ, लगभग चौदह दिनों के लिए, कि अगर कोई बैक्टीरिया वगैरह होगा तो वो इंक्यूबेट कर जाएगा, पनप जाएगा। इंक्यूबेट फॉर नेक्स्ट दिन, पनपना एक तरह से ना, ग्रोथ होने के लिए छोड़ देंगे चौदह दिन के लिए। अगर चौदह दिन के अंदर दिख जाएगा कोई बैक्टीरिया होगा तो यहाँ ग्रोथ हो जाएगी। ये तो हो गया डायरेक्ट मेथड। अब आता है मेम्ब्रेन फिल्ट्रेशन। अब मेम्ब्रेन फिल्ट्रेशन में हम लोग क्या करते हैं, मेम्ब्रेन फिल्टर, इसकी पोरोसिटी होती है पॉइंट फोर फाइव पोरोसिटी है ना, इसके अंदर से बैक्टीरिया हमारा गुजर नहीं सकता है। तो filter the test solution filter करेंगे, after filtration remove the filter, फिर फिल्टर को हटा लेंगे, बैक्टीरिया मेरा इस फिल्टर पेपर के ऊपर आ चुका होगा। उसके बाद क्या करना है, कुछ नहीं, बहुत simple, cut the filter in two half. जो मेरा सपोज फिल्टर पेपर है उसको मैं दो हाफ में तोड़ दूँगा, एक हाफ को लेकर के, क्योंकि मेरे को दो चीजों की टेस्टिंग करनी है यहाँ पे, बैक्टीरिया के लिए और फंजाई के लिए। तो पहले हाफ को बैक्टीरिया की टेस्टिंग के लिए मैं क्या, अच्छा ये इंपॉर्टेंट है, बैक्टीरिया की टेस्टिंग के लिए मैं एक कल्चर मीडिया तैयार करूँगा, एक टेस्ट ट्यूब तैयार करूँगा जिसके अंदर क्या लूँगा, फ्लूइड थायोग्लाइकोलेट मीडियम, यानी कि इसको हम एफ टी एम भी कहते हैं। इसका मीडियम तैयार करूँगा। इसका मीडियम किसके लिए तैयार किया जाता है, बैक्टीरिया की ग्रोथ को चेक करने के लिए। फिर इंक्यूबेट एट थर्टी से थर्टी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड, जो कि बैक्टीरिया की ग्रोथ के लिए ऑप्टिमम टेम्परेचर होता है, इस टेम्परेचर पर सेट करके सात दिनों के लिए हम छोड़ देंगे, ठीक है। ये सेट कहाँ रहता है, एक हमारा इंक्यूबेटर होता है, उसके अंदर से ओवन टाइप का रहता है, तीस से पैंतीस डिग्री टेम्परेचर सेट कर दिया, उसके अंदर टेस्ट ट्यूब रख देते हैं। Observe the growth in the media, medium के अंदर ग्रोथ को ऑब्जर्व करते हैं। सेम चीज यहाँ पर फंजाई के लिए, फंजाई के लिए हम लोग क्या लेते हैं, soybean casein digest medium, soybean casein digest medium. One marks के लिए बेटा क्वेश्चन, वन मार्क्स के लिए क्वेश्चन याद रखेंगे, ठीक है। हंड्रेड एम एल कल्चर होता है, इसके अंदर हम लोग, अ, इस फिल्टर जो, जो हमारे पास, अ, फिल्टर पेपर था उसको डाल देंगे, इंक्यूबेट करेंगे यहाँ बीस से पच्चीस degree centigrade for not less than seven days, observe the growth in the media. फिर हम लोग उसको क्या करेंगे, मीडियम के अंदर ग्रोथ को चेक कर लेंगे। ग्रोथ हो रही है तो मौजूद है फंजाई या बैक्टीरिया, ग्रोथ नहीं हो रही है तो नहीं मौजूद है। सिंपल मेम्ब्रेन फिल्टर सिंपल। आगे आते हैं क्लैरिटी टेस्ट।
ठीक है, क्लैरिटी टेस्ट यानी कि पर्टिकुलेट मैटर इवोल्यूशन, क्लियर है सोल्यूशन, कोई गंदगी तो या पार्टिकल तो नहीं है। This test is perform to ensure that the parenteral products are free from foreign particle. ये टेस्ट किया जाता है ये इंश्योर करने के लिए कि उसके अंदर किसी प्रकार का फॉरेन पार्टिकल नहीं है। मेथड्स की बात करें, तीन मेथड है, विजुअल मेथड है, कोल्टर काउंटर मेथड है और फिल्ट्रेशन मेथड है। ठीक है ना। विजुअल मेथड हम लोग सीधा आंखों से देखेंगे, आंखों से देख करके हम लोग ये डिसाइड करेंगे, क्या डिसाइड करेंगे कि उसके अंदर किसी प्रकार का कोई, किसी प्रकार का कोई फॉरेन पार्टिकल है या नहीं है। ठीक है, तो पार्टिकल साइज माइक्रोमीटर में इक्वल टू और लार्जर देन 10, मैक्सिमम नंबर होने चाहिए 50। ठीक है, पार्टिकल साइज अगर 25 है, 25 उसका साइज है तो मैक्सिमम 5 होने चाहिए, 50 के ऊपर कोई भी नहीं होना चाहिए। ये इसका, ठीक है, इनको हम यहाँ पे डिस्कस नहीं कर रहे हैं, विजुअल मेथड सीधा आंखों से देख के करेंगे, उसको चाहो तो लिख देना। पार्टिकल साइज 10 माइक्रोमीटर है तो मैक्सिमम पर एम एल 50 पार्टिकल हो, होना होएंगे तो, तो ठीक है, अदरवाइज फेल हो जाएगा सैंपल। 25 माइक्रोमीटर साइज है तो मैक्सिमम 5 पार्टिकल होने चाहिए पर एम एल, अदरवाइज फेल है सैंपल। और अगर पार्टिकल साइज 50 माइक्रोमीटर है या उससे ज्यादा है तो एक भी नहीं होना चाहिए, अदरवाइज सैंपल फेल हो जाएगा। लीकर टेस्ट, लीकर टेस्ट क्या है मेरे पास? लीकर टेस्ट बेटा होता है, हमने जो एम्पुल को सील किया था ना, क्या वो सीलिंग सही हुई है? ऐसा तो नहीं वहां पर सीलिंग सही नहीं हुई है और लीक हो रहा हो तो फ्यूचर में क्या होगा, समय के साथ उसके अंदर से हवा या बैक्टीरिया अंदर घुस सकता है, ग्रोथ हो सकती है। या सैंपल के अंदर से 2 एम एल का इंजेक्शन था, थोड़ा निकल के 1.5 एम एल बचा, 1 एम एल बचा, तो फिर वो काम नहीं करेगा ना, मतलब फेल हो जाएगा। तो लीकर, लीकर नाम से लीकर टेस्ट, लीक चेक करना है। Leaker test for ampoule is intended to detect incompletely sealed ampoule. कोई एम्पुल अगर इनकम्प्लीटली सील्ड है, प्रॉपर सील नहीं है, तो उसको चेक करने के लिए हम लोग लीकर टेस्ट का इस्तेमाल करते हैं। So that they can be discarded, discarded मतलब उन्हें हटा दिया जाए in order to maintain sterile condition. अगर वहां पे लीक मौजूद है, लीकिंग है अगर वहां पर, तो वो स्टेराइल तो रहेगा ही नहीं, और अगर वो स्टेराइल नहीं रहेगा तो फिर हमारा ये स्टेराइल फॉर्मुलेशन नहीं रहा, वो तो पढ़ ही रहे हम लोग उसके बारे में। ओके, टेस्ट प्रोसीजर क्या है थोड़ा सा देखते हैं फटाफट। Leakers are detected by this process in visible manner, है ना, विजिबल मैनर में देखते हैं हम लोग, आंखों से चेक हो जाता है। कैसे? Ampoules are placed in a vacuum chamber, एक वैक्यूम चैम्बर होता है, completely submerged in a deeply coloured dye solution of about 0.5 to 1% methylene blue. Actually होता क्या है, एक तरह का चैम्बर होता है मान लो इस टाइप से, ठीक है, इसके नीचे मशीन लगी होती है, यहाँ पर सॉल्यूशन है, इसी के यहाँ यहीं पर हम लोग क्या रख देते हैं, अपनी वाइल रख देते हैं, ठीक है, और इसके अंदर वैक्यूम क्रिएट करेंगे। और यहीं पर क्या है, ये सॉल्यूशन भरा हुआ है इसके अंदर। कौन सा सॉल्यूशन है, 0.5 से 1% मिथाइलिन ब्लू, ठीक है। फिर कह रहा है यार negative pressure is applied within the ampoule. Negative pressure का मतलब क्या हो गया कि यहाँ प्रेशर कम हो जाएगा और ये प्रेशर ज्यादा हो जाएगा, बाहर जो मिथाइलिन ब्लू का प्रेशर है, ठीक है। अब जब यहाँ प्रेशर कम है, यहाँ प्रेशर ज्यादा है, ठीक है, तो मिथाइलिन ब्लू अगर कोई लीक होगा ना तो वो लीक क्या करेगा, मिथाइलिन ब्लू अंदर घुसेगा। जब अंदर घुसेगा तो मेरे को वो कलर दिख जाएगा ब्लू ब्लू वाला, और मेरे को समझ में आ जाएगा कि अच्छा ये लीक था तभी मेरा मिथाइलिन ब्लू सोल्यूशन अंदर घुस गया है, ठीक है। तो कह रहा है नेगेटिव प्रेशर, इसलिए कहा गया negative pressure is applied within the ampoule, subsequent atmospheric pressure causes the dye to penetrate. अब होता क्या है, परिणाम स्वरूप जो बाहर का प्रेशर है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, वो क्या कर रहा है, डाई को पेनिट्रेट करवा दे रहा है, घुसा दे रहा है इन एन ओपनिंग, जो वहां पे छेद वगैरह होंगे अगर एम्पूल में अगर है तो, thus making it visible after the ampoule has been washed. जब हम उसको धो देते हैं एम्पूल को तो वहां जहां पोर होता है ना, जहां पे घुसा होता है वो अंदर, क्योंकि प्रेशर की वजह से ही घुसा है, तो वो हमको वहां दिख जाता है। The vacuum about 27 inches of mercury, है ना, जो मरकरी के हिसाब से जो हम लोग प्रेशर को देख नापते हैं, वो वैक्यूम यहाँ क्रिएट होता है। Should be sharply released after 30 minute. 30 minute के बाद फिर हमें ये प्रेशर वैक्यूम हटाना है, 30 मिनट तक रखना है, यानी कि एकदम वैक्यूम किया फिर हटा दिया, वैक्यूम क्रिएट करके, इतना वैक्यूम क्रिएट करके हमें फिर 30 मिनट तक रखना है। Detection of liquor is prominent when ampoules are immersed in bath of dye. कह रहा है detection of liquor is prominent, जो लीकिंग होती है उसका डिटेक्शन और भी अच्छा हो सकता है अगर when ampoules are immersed in a bath of dye, ampoules को हम लोग बाथ ऑफ डाई, डाई वाले बाथ में रख दें, और ड्यूरिंग ऑटोक्लेविंग साइकिल, जब उसे हम ऑटोक्लेव करते हैं ना, उसी समय डाई वाले बाथ में रख दें। As this has the advantage of accomplishing both, इससे फायदा क्या होगा, दोनों चीजें हो रही हैं, लीकर टेस्ट भी हो जाएगा और साथ साथ में स्टरलाइजेशन इन वन ऑपरेशन, एक ही ऑपरेशन में दोनों चीजें हो जाएंगी, ठीक है, क्योंकि ऑटोक्लेविंग में भी हल्का सा वैक्यूम क्रिएट किया जाता है तो वहां पे दोनों चीजें हो जाएंगी। क्लियर है बातें, आगे आते हैं। Disadvantage, capillaries of 15 micron और smaller diameter can not be detected by this test. अगर 15 माइक्रोन से कम है तो हम उसको डिटेक्ट नहीं कर सकते। Vials and bottles are not subjected to such a leaker test. जो वाइल्स हैं, बोटल्स हैं, उनको हम लोग लीकर टेस्ट में हम लोग यूज नहीं कर सकते हैं, लीकर टेस्ट नहीं कर सकते हैं, क्योंकि उनका जो रबड़ होता है ऊपर प्लास्टिक से जिसमें कैपिंग बंद होती है, वो रिजिड नहीं है, हार्ड नहीं है। अब हार्ड नहीं है और प्रेशर वगैरह लगेगा वैक्यूम वाला, फिर क्या होगा, दिक्कत हो जाएगी, वो कामयाब नहीं हो पाएगा। क्लियर हो गया? तो लीकर टेस्ट क्लियर। क्या लीकर टेस्ट? सीलिंग चेक कर रहे हैं, पायरोजन टेस्ट आ गया, पायरोजन मैं बता रहा था, पायरोजन एक टॉपिक हमने वहां पढ़ लिया है, ठीक है। तो ये पायरोजन टेस्ट है। पायरोजन, पायरो ग्रीक में मतलब होता है फायर जनरेशन, है ना, फीवर आता है, गर्मी लगती है ना शरीर में, गर्म हो जाता है शरीर, तो फायर जनरेशन, इसलिए कैसे कहा है पायरोजन। इसके बॉडी में जाते ही क्या आएगा, फीवर, और फीवर हमारी बॉडी को क्या करता है, गर्म, इसीलिए कहा गया है फायर जनरेटर। तो fever producing metabolic by product हम पढ़ ही चुके हैं, ये जो मेटाबॉलिक बाय प्रोडक्ट होते हैं माइक्रोबियल ग्रोथ के, और या उनकी मौत के बाद जो मौत के है ना, माइक्रोबियल ग्रोथ एंड डेथ, जो उनका बाय प्रोडक्ट होता है, चाहे मौत की वजह से हो चाहे उनके ग्रोथ की वजह से हो, ये फीवर प्रोड्यूस करते हैं। Bacterial pyrogens are called endotoxin, one marks question mark कर लेंगे इसको, ठीक है। Gram negative bacteria produce more potent endotoxin than gram positive bacteria and fungi. तो दो तरह के बैक्टीरिया होते हैं, ग्राम पॉजिटिव ग्राम नेगेटिव। तो ग्राम नेगेटिव का जो एंडोटॉक्सिन होता है वो ज्यादा खतरनाक होता है ग्राम पॉजिटिव और फंजाई के मुकाबले में। Pyrogen when injected into human shows marked rise in temperature. अगर पायरोजन को हम लोग ह्यूमंस के अंदर इंजेक्ट करते हैं तो टेम्परेचर बॉडी का बढ़ जाता है, चिल्स, ठंड लगती है, बॉडी में दर्द होता है, बॉडी एक, क्यूटेनियस वैसोकॉन्स्ट्रिक्शन, जो हमारी स्किन होते हैं क्यूटेनियस, वहां वैसोकॉन्स्ट्रिक्शन, ब्लड वेसल कॉन्स्ट्रिक्ट कर जाती है, increase arterial blood pressure, BP भी इंक्रीज कर जाता है। एंडोटॉक्सिन्स आर हीट स्टेबल, ये हीट स्टेबल होते हैं, Heat stable lipopolysaccharide, LPS mark कर लेंगे। हीट स्टेबल लाइपोपॉलीसैकेराइड होते हैं, हीट का कोई फर्क होता नहीं है, और लिपिड और पॉलीसैकेराइड का मिक्सचर होते हैं। Present in bacterial cell wall, कहां मौजूद होते हैं ये, बैक्टीरिया के सेल वॉल्स में। Stable to at least 175 degree centigrade तक स्टेबल होते हैं। Steam sterilization ineffective, steam sterilization हमने देखा था 130 35 तक जा रहा है, ये 175 है, इसीलिए स्टीम स्टरलाइजेशन इनइफेक्टिव है, वो काम नहीं करती है। वाटर सॉल्युबल, ये वाटर सॉल्युबल है, और monomer unit of LPS can be, जो उसकी एक मोनोमर यूनिट हो सकती है वो 10,000 डाल्टन यानी कि 1.8 नैनोमीटर की होती है। अब समझो, so endotoxins can easily pass through 0.22 micrometer filter जो बैक्टीरिया के लिए इस्तेमाल करते हैं, इसीलिए ये वहां से इजीली निकल जाती है। बैक्टीरिया प्रूफ फिल्टर से भी ये फिल्टर नहीं होती है। सोर्स क्या है इसका, मेनली वाटर है, मेन सोर्स रॉ मटेरियल हो सकता है, इक्विपमेंट हो सकता है, प्रोसेस एनवायरमेंट, एनवायरमेंट ठीक है, एनवायरमेंट हो सकता है, people and protein if using gram negative bacteria, ठीक है, पीपल हो सकते हैं और कुछ प्रोटीन्स हो सकते हैं जो कि हम लोग यूज कर रहे हैं किसकी, ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया की। तो ये इस टाइप से इसके कुछ सोर्सेस हैं। तो पायरोजन तो समझ में आ गया क्या होता है क्या नहीं होता है, इसका टेस्ट भी देख लेते हैं। तो इसके दो टेस्ट हैं, एक रैबिट पायरोजन टेस्ट और एक लाल टेस्ट है, ठीक है, बड़े कॉमन से हैं, देख लेते हैं। एक मैट टेस्ट भी होता है, तीन है। तो rabbit are use to perform this test, तो खरगोशों को इस्तेमाल किया जाता है because their body temperature increases when pyrogen are introduced into their body by parenteral route. Parenteral route के माध्यम से जब पायरोजन को हम उनकी बॉडी में डालते हैं तो उनकी बॉडी का टेम्परेचर बढ़ता है, इसीलिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं, यही वजह है। करेंगे कैसे, तीन हेल्दी एडल्ट रैबिट ले लेंगे, तीन एडल्ट रैबिट जो कि हेल्दी हैं, of either sex, male female फर्क नहीं पड़ता, each weighing not less than 1.5 KG, उनका वजन डेढ़ किलो से कम नहीं होना चाहिए। Do not use any rabbit, ये यहाँ पे लाइन आएगी, having a temperature higher than 39.8 degree centigrade. अगर किसी रैबिट का पहले से ही टेम्परेचर 39.8 है इंजेक्ट करने से पहले ही पायरोजन को, तो उसको हम नहीं लेंगे। या हम किसी रैबिट के अंदर showing a temperature variation more than 0.2 degree centigrade between two successive reading in determination of initial temperature. शुरुआत का जो टेम्परेचर नाप रहे हैं हम लोग इंजेक्शन देने से पहले, तो उसका जो बॉडी का टेम्परेचर है वो वेरी कर रहा है 0.2 डिग्री सेंटीग्रेड से ज्यादा। कभी मतलब मान लो पहले आ गया, आ, 36.4 आ गया, फिर आ गया 36.8 आ गया, तो चार का वेरी कर गया। तो अगर दो से ज्यादा का वेरिएशन है दो अलग अलग रीडिंग में स्टार्टिंग में ही, तो ऐसे रैबिट को भी हम चूज नहीं करेंगे। Sham test is perform within 7 days of actual test, ठीक है ना, शाम टेस्ट होता है एक। Animal showing temperature increase over 0.6 degree should be remove from pyrogen testing. जो एनिमल शो करते हैं टेम्परेचर इंक्रीज 0.6 डिग्री सेंटीग्रेड का, ठीक है ना, क्योंकि उनको फिर दिक्कत आ जाएगी, तो उसको हम रिमूव कर देते हैं, फिर हटा देते हैं पायरोजन टेस्ट से, क्योंकि वहां पे फिर उनकी मौत हो सकती है, ठीक है। मेथड देखो क्या है, सिंपल सा मेथड है। Dissolve the substance being examined in और dilute it with a pyrogen free saline solution. उसको जो सब्सटेंस हमें चेक करना है, इंजेक्शन वगैरह है, उसको डिसॉल्व करेंगे या डाइल्यूट कर लेंगे पायरोजन फ्री सॉल्यूशन में, जो हमने अपनी मेडिसिन बना के तैयार करी है। अब वार्म द लिक्विड, उसको फिर हम गर्म करेंगे, जिसको कि हमें जांचना है, to approx 38.5 degree centigrade temperature before injection. Injection देने से पहले उसे गर्म कर लेंगे। The volume of injection is not less than 0.5 M L पर केजी। जो इंजेक्शन हम देंगे वो 0.5 एम एल पर केजी से, आ, कम नहीं होना चाहिए, और not more than 10 M L पर केजी, और 10 एम एल पर केजी से ज्यादा नहीं होना चाहिए बॉडी वेट के हिसाब से। Withhold water during test, जब आप टेस्ट कर रहे हैं उस समय आप पानी ना दें। Clinical thermometer is inserted into the rectum. जानवरों का टेम्परेचर कैसे नापा जाता है? थर्मोमीटर को हम लोग उनके रेक्टम में इंसर्ट करते हैं of rabbit to record body temperature, और बॉडी टेम्परेचर रिकॉर्ड करेंगे। Two normal reading of rectal temperature are should be taken prior to test. दो नॉर्मल रीडिंग तो पहले लेनी ही लेनी है टेस्ट से पहले, ठीक है। Injection at an interval of half an hour, आधे आधे घंटे में दो रीडिंग ले लेनी है। It's mean is calculated initial temperature, और वो जो दो नॉर्मल रीडिंग लेगो ना स्टार्टिंग में, उसका जो मीन आ जाएगा उसको हम इनिशियल टेम्परेचर मान लेंगे। वेरी कर जाता है थोड़ा बहुत टेम्परेचर।
The solution under test is injected through the ear vein. जो सॉल्यूशन होता है अंडर टेस्ट उसको हम ईयर वीन से इंजेक्ट करते हैं। Record the temperature of each rabbit in an interval of 30 minute for 3 hour. 3 घंटे के लिए हर 30-30 मिनट में हम लोग उसका टेम्परेचर को मापेंगे। The difference between the initial temperature and maximum temperature is recorded, taken as response. जो शुरुआत का टेम्परेचर था और अब जो टेम्परेचर राइज हुआ है, होगा तो दिख जाएगा, नहीं होगा तो नहीं, अगर पायरोजन फ्री होगा तो नहीं राइज करेगा, पायरोजन होगा तो राइज कर जाएगा। उनका हम डिफरेंस निकाल लेंगे और वहाँ से हम आइडिया लेंगे कि इस सैंपल के अंदर पायरोजन है या नहीं है। ठीक है, दूसरा जो टेस्ट होता है, ये रैबिट वाला टेस्ट हो गया। दूसरा टेस्ट होता है लाल टेस्ट। लाल टेस्ट में क्या है, लाल नाम क्यों पड़ा इसका, लिम्यूलस अमीबोसाइट लाइसेट, ठीक है ना। Limulus amoebocyte lysate assay is an, इसका फुल फॉर्म क्या है, लिम्यूलस अमीबोसाइट लाइसेट। क्यों इसका नाम पड़ा अभी आगे आएगा। Is an in vitro assay used to detect the presence of concentration of bacterial endotoxin. Lal test का इस्तेमाल बैक्टीरिया के एंडोटॉक्सिन को जांचने के लिए होता है इन बायोलॉजिकल प्रोडक्ट के अंदर। रीजेंट जो इसके अंदर इस्तेमाल होता है वो क्या है, amoebocyte lysate enzyme. Amoebocyte lysate enzyme जो उसके अंदर हम इस्तेमाल कर रहे हैं फ्रॉम हॉर्स शू क्रेब। एक केकड़ा है, क्रैब है, जिस हॉर्स शू वाला, हॉर्स शू शेप का होता है, तो उसका नाम क्या है, लिम्यूलस पॉलीफीमस। तो यहाँ से इसका नाम पड़ गया लिम्यूलस, यह आ गया लिम्यूलस। और अमीबोसाइट लाइसेट जो कि एंजाइम का इस्तेमाल हो रहा है, तो लिम्यूलस का अमीबोसाइट लाइसेट एंजाइम लिया जा रहा है, तो इसका नाम क्या पड़ गया, लाल टेस्ट। ठीक है, प्रोसीजर बहुत सिंपल है। The solution of endotoxin containing preparation is added to the lysate. ठीक है, जो सॉल्यूशन जिसके अंदर एंडोटॉक्सिन है, ठीक है, जिसको हमें जांचना है कंटेनिंग प्रिपरेशन, उसको हम लोग lysate added to the lysate derived from the haemolymph. ये जो लाइसेट है जो हमने यहाँ से कलेक्ट किया है स्क्रैप से, उसका जो सोल्यूशन बनाया है उसके अंदर डालेंगे। ठीक है, the result of the reaction is turbidity. अगर उसके अंदर पायरोजन होगा तो सोल्यूशन मेरा कैसा होगा, टर्बिड हो जाएगा, या प्रेसिपिटेशन, प्रेसिपिटेशन हो जाएगा, या जेल टाइप का बन जाएगा अगर पायरोजन होगा तो। ठीक है, this is used as quantitative measure to estimate the endotoxin content. तो कितना ज्यादा प्रेसिपिटेशन हो रहा है, कितनी टर्बिडिटी हो रही है, कितना जेल बना है, उससे हमें पता चल जाएगा कितना उसके अंदर एंडोटॉक्सिन मौजूद है। क्लियर है बातें, सिंपल है, कोई दिक्कत तो नहीं है। लाइसेट, इसका हम सोल्यूशन तैयार कर लेते हैं, इसके अंदर अपना सैंपल डाल देंगे, क्या हो जाएगा सैंपल, टर्बिड हो जाएगा या प्रेसिपिटेट कर जाएगा या जेल बना लेगा। Okay, the rate of reaction depend, वो किस, कि, कितनी तेज रिएक्ट कर रहा है, rate of reaction depend upon concentration of endotoxin, कितना ज्यादा उसके अंदर एंडोटॉक्सिन है, पीएच क्या है, टेम्परेचर क्या है, and presence of clotting enzyme system क्या है उसके अंदर, और क्लॉटेबल प्रोटीन फ्रॉम लाइसेट, इन सब चीजों के ऊपर रेट ऑफ रिएक्शन हमारा डिपेंड करेगा कितना फास्ट वो रिएक्ट कर रहा है। तो quantities of endotoxins are expressed in defined endotoxin unit. ठीक है ना, ये तुम्हारा वन मार्क्स आ सकता है कि जो यूनिट होती है, क्वांटिटी होती है एंडोटॉक्सिन की, उसको हम लोग एंडोटॉक्सिन यूनिट में डिफाइन करते हैं। और 1 EU is equal to 1 IU, वो आईयू वाला जो कॉन्सेप्ट पड़ा हुआ है इंटरनेशनल यूनिट, वो इसी के बराबर होता है। फिर क्या कह रहा है, the endotoxin limit for a given test preparation is calculated from the expression K upon M. जो एंडोटॉक्सिन की लिमिट है उसको हम लोग के अपॉन एम से कैलकुलेट करते हैं, where M is the maximum dose administered to adult per KG per hour. कितनी मैक्सिमम डोज दी गई है एक एडल्ट को पर केजी पर आवर, और the value of K is 5 EU per KG for parenteral preparation and 0.2 EU KG for intrathecal preparation. ठीक है, तो ये ठीक है, लास्ट में अगर चाहो तो ये थोड़ा सा कैलकुलेटिव पार्ट हो जाता है हमारे पास, ये अगर ना भी याद रहे तो कोई बात नहीं है, हमें वहां तक हम याद रखेंगे, उतना सफिशिएंट है। अब एक लेटेस्ट लास्ट टेस्ट है हमारे पास, मोनोसाइट एक्टिवेशन टेस्ट, ये आजकल लेटेस्ट चलने लगा है। क्या है इसमें, ड्यू टू ग्रेटर सेंसिटिविटी, इसकी सेंसिटिविटी ज्यादा है, इसकी एक्यूरेसी ज्यादा है, तो इसने लाल टेस्ट को रिप्लेस कर दिया है। होता क्या है, यूज करते हैं monocyte obtain from human volunteer, इंसानों की बॉडी से ही ह्यूमन जो खुद से डोनेट करते हैं, ठीक है ना, अपना ब्लड वगैरह, वहां से हम मोनोसाइट निकाल लेते हैं। Monocyte cell detect pro inflammatory and pyrogenic content, contaminant, ठीक है, ये क्या डिटेक्ट करेगा, pro inflammatory and pyrogenic contaminants used for qualitative और क्वांटिटेटिव डिटेक्शन। तो सेम चीज है, हम उसी का वो यूज करते हैं। तो ये इन्फ्लामेटरी, जो इन्फ्लेमेशन के कॉज करने वाले पार्टिकल्स होते हैं और जो पायरोजेनिक पार्टिकल्स होते हैं उनको डिटेक्ट कर लेता है ये, ठीक है ना, कितनी क्वालिटी में है और कितनी क्वांटिटी है, दोनों का डिटेक्शन करता है। बात समझ में आ गई, ठीक है। तो ये था हमारा आज का शानदार लेक्चर, थोड़ा सा लंबा और मजेदार। उम्मीद कर रहा हूं मजा आया होगा पढ़ने में, ठीक है ना। तो इसको धीरे धीरे करके पढ़ना, दो तीन बार में पढ़ना, क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और खुद से थोड़ा सा पॉइंट थोड़ा सा नोट करना पहले हेडिंग वाइज हेडिंग करके, जैसे कि किसके अंदर हम लोग क्या क्या पढ़ रहे हैं, तो और अच्छे से चीजें समझ में आएंगी। बाद बाकी नोट्स डिस्क्रिप्शन के लिंक में मिल जाएगा, कोई प्रॉब्लम आती है तो इसको मेरे को कॉल करें। और ये अपना मस्त शानदार ऐप है, बहुत बच्चे जुड़े हुए हैं, लाइव क्लास करते हैं, ठीक है। तो आप भी इसका फायदा ले सकते हैं, मुझसे डायरेक्ट जुड़ सकते हैं लाइव क्लास में, ठीक है ना, इस ऐप के जरिए, ठीक है। तो मेन चीज सबसे ज्यादा जरूरी जो आपको करनी है वो क्या करना है, पढ़ना है, और उससे भी ज्यादा जरूरी रिवाइज करना है। तो पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो। All the best.